तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज का ये जो वीडियो है ना, ये टेंथ क्लास के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट वीडियो है। जी हाँ, जो मैं टेंथ क्लास के उर्दू का भूचाल सीरीज़ चला रही थी, तीन सौ अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भूचाल सीरीज़, जिसका ढेर सारा पार्ट बना हुआ था और आप लोगों को ढूंढने में भी दिक्कत हो रहा था कि पार्ट वन का है, पार्ट टू का है, पार्ट थ्री का है, कभी कभी आप लोगों को मिलता भी नहीं था। तो उन सभी दिक्कत और परेशानियों को आज के इस वीडियो में मैं ख़त्म कर दी हूँ। जितना भी तीन सौ अति महत्वपूर्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question कराई थी ना पार्ट वाइज, उन सभी को एक ही वीडियो में, यानी कि आज के इस वीडियो में कंप्लीट करा रही हूँ। यानी कि आज के इस वीडियो में हम लोग तीन सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question करेंगे टेंथ क्लास के उर्दू का, जो कि आप लोगों के लिए ये एक वीडियो अमृत के समान है। ये एक वीडियो देख लीजिए, ऑब्जेक्टिव का टेंशन ही खत्म, क्योंकि सारा ऑब्जेक्टिव आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को करा दे रही हूँ। टोटल तीन सौ Objective Question करा रही हूँ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हो सके तो जिस दिन आप लोग का उर्दू का एग्जाम है ना, उसके एक दिन पहले रात को ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा। इसी Objective Question में से आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा और कहीं से भी नहीं। जितना भी मैं तीन सौ कराऊंगी ना Objective Question, इन सभी Objective Question पर आप लोग का कमांड होना चाहिए, हर एक ऑब्जेक्टिव का आंसर आप लोग को पता होना चाहिए। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, और वीडियो को शेयर कर देना है चारों तरफ। अगर आप लोग पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हैं या फिर अभी सब्सक्राइब किए तो शेयर मार दीजिए फटाफट, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। So without any delay let's go to start.
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है class tenth Urdu objective question, total तीन सौ क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। देखिए सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, शबनम कमाली कब पैदा हुए? और ये एक से लेकर अस्सी क्वेश्चन तक इस तरह का क्वेश्चन है ना कि जिसमें ऑप्शन है ही नहीं, जैसे कि डायरेक्ट आंसर दे दिया गया है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए, तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी, शबनम कमाली पैदा हुए थे। डायरेक्ट आंसर बता दिया गया है, इसमें ऑप्शन नहीं है, लेकिन है ये Objective Question ही, लेकिन इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया है, डायरेक्ट आंसर बता दिया है कि बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस। ठीक है, ये एक से लेकर अस्सी क्वेश्चन तक ऐसा है कि जिसमें ऑप्शन नहीं है। फिर इक्यासी नंबर सवाल से जब आप लोग का सवाल स्टार्ट होगा ना, इक्यासी नंबर जो सवाल होगा वहाँ से आप लोग को ऑप्शन मिलने लगेगा। ठीक है, तो देखिए दूसरा सवाल, शबनम कमाली का असल नाम क्या है? डायरेक्ट आंसर दे दिया गया है मुस्तफ़ा रज़ा। जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को मुस्तफ़ा रज़ा दिखाई दे उसको आप लोगों को टिक कर देना है। फटाफट आगे बढ़ते हैं, थोड़ा हम लोग फास्ट चलेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोग ऑलरेडी कर चुके हैं भूचाल सीरीज़ में, पार्ट वाइज में आप लोग को कराई थी ना, तो उसमें आप लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, तो फास्ट कीजिए, फटाफट आंसर देने की कोशिश कीजिए अपने हिसाब से। शबनम कमाली की पैदाइश कहाँ हुई? तो सीतामढ़ी ज़िला में। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर चार कि कायनात की तख्लीक किसने की है?
तो ऑप्शन में दिया रहेगा खुदा ने। खुदा ने जब दिया रहेगा तो उसको टिक कर देना है। कायनात की तख्लीक पूरी दुनिया को किसने बनाया? खुदा ने, अल्लाह ताला ने। शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है? यानी कि शबनम कमाली अपने शेर व शायरी के लास्ट में कौन सा नाम यूज़ करती हैं? तो वो है, करते हैं, वो है शबनम। तो ऑप्शन में शबनम दिया रहेगा। अगर ये क्वेश्चन पूछता है तो जिस भी ऑप्शन में शबनम दिया रहे उसको टिक कर देना है। फटाफट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शबनम कमाली का ताल्लुक़ किस रियासत से है? तो वो है बिहार, बिहार रियासत से। सोहेल सोहेल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम क्या था? तो सैयद मुजीबुर रहमान। बचपन का नाम देखिए, क्वेश्चन मोस्ट वीवीआई है, कितना बार पूछा है, मोस्ट वीवीआई यानी कि बहुत ही ज़्यादा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सोहेल अज़ीम आबादी के बचपन का नाम सैयद मुजीबुर रहमान, जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे उसको टिक कर देना है। डायरेक्ट आंसर बता दिया गया है, ध्यान रहे इक्यासी नंबर सवाल से आप लोग को ऑप्शन मिलने लगेगा। अस्सी अस्सी क्वेश्चन तक तो इसी तरह है, डायरेक्ट क्वेश्चन है और फिर उसका आंसर। तो देखिए सवाल नंबर आठ है कि सोहेल अज़ीम आबादी का तखल्लुस क्या है? ये अपने शेर व शायरी के लास्ट टाइम में कौन से यूज़ करते हैं, कौन सा नाम यूज़ करते हैं? तो वो है सोहेल। सोहेल अज़ीम आबादी का तखल्लुस सोहेल। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल कि सोहेल अज़ीम आबादी कहाँ पैदा हुए? जवाब डायरेक्ट लिखा हुआ है पटना में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आप लोग आंसर बताने से पहले, मुझे मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग खुद आंसर कीजिएगा फटाफट। जितना फास्ट मैं कर रही हूँ ना, आप लोग इतना ही फास्ट फटाफट आंसर भी बताइएगा अपने हिसाब से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोहेल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या था? इनके पहला अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब का नाम बताना है, तो उसका नाम है चार चेहरे। सोहेल अज़ीम आबादी का पहला कहानी की किताब का नाम चार चेहरे, जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को दिखाई दे टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। सोहेल अज़ीम आबादी की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ ग्यारह में सोहेल अज़ीम आबादी की पैदाइश हुई थी, उनका जन्म हुआ था। सोहेल साहब का आबाई वतन क्या है? वो है पटना। फटाफट आगे बढ़ते हैं। सोहेल अज़ीम आबादी की इब्तदाई तालीम किस मदरसे में हुई थी? तो कोई मदरसे में नहीं, एक मुअल्लिम के सरपरस्ती में हुई थी। तो मुअल्लिम दिया रहेगा, जब क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा तो ऑप्शन में मुअल्लिम दिया रहेगा, उसको आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कितने साल की उम्र में सोहेल अज़ीम आबादी के वालिदा का इंतकाल हो गया, यानी कि उनकी माँ की मौत हो गई? तो एक एक साल की उम्र में उनके वालिदा सोहेल अज़ीम आबादी की माँ का इंतकाल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोहेल अज़ीम आबादी कहाँ मुलाजमत किए? तो वो ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजमत किए थे, जॉब किए थे सोहेल अज़ीम आबादी। आगे बढ़ते हैं। सोहेल अज़ीम आबादी का पहला मजमुआ चार चेहरे कब शाये हुआ? सोहेल अज़ीम आबादी का पहला जो किताब है चार चेहरे, वो कब शाये हुआ? तो आज़ादी के बाद शाये हुआ था, यानी कि प्रकाशित हुआ था। सोहेल अज़ीम आबादी के एक नावल का नाम क्या है? जवाब लिखा है बेजड़ के पौधे। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सोहेल अज़ीम आबादी के अफसानी मजमुआ की तादाद कितनी है? यानी कि सोहेल अज़ीम आबादी कितना कहानी का किताब लिखे, टोटल कितने? तो देखिए लिखा हुआ है आंसर में एक सौ पच्चीस।
आगे बढ़ते हैं। सुहैल साहब का इंतकाल कब हुआ? उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। जवाब आप लोगों को मिल गया। आगे बढ़ते हैं। मैं फटाफट करा रही हूँ, इसीलिए आप लोग भी फटाफट अपने हिसाब से आंसर बताएं और आंसर देखते चले, मिलाते चले, ठीक है। सुहैल अज़ीमाबादी किस अखबार का इजरा किए? तो वो अखबार का नाम था साथी। आगे बढ़ते हैं। फ़रार किसका अफसाना है? डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना है। ये सारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ध्यान रहे। हर एक क्वेश्चन का आप लोग अपने हिसाब से आंसर देने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कि अफसाना फ़रार का मरकज़ी किरदार कौन है? कहानी जो फ़रार है, फ़रार नाम की कहानी का मेन कैरेक्टर तो वो है महमूद। ऑप्शन में आप लोग को महमूद दिया रहेगा, लगा देना है फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? दस जुलाई उन्नीस सौ दस में। दस जुलाई, ये दस इधर आ जाएगा, दस जुलाई उन्नीस सौ दस में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस नंबर सवाल कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई? तो पटना शहर में हुई थी। मोहसिन साहब के वालिद का नाम क्या था? सैयद मोहम्मद रशीद नाम था। सैयद मोहम्मद मोहसिन किसके प्रोफेसर थे? नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के प्रोफेसर थे सैयद मोहम्मद मोहसिन। मतलब इनको नफ्सियात में महारत हासिल थी, साइकोलॉजी में। हाँ, psychology is one of the best subject I think. बहुत सारे स्टूडेंट को साइकोलॉजी पसंद होता है, बट कोई दिक्कत नहीं है, हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कब हुआ? तो दो हज़ार दो में डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? नफ्सियात, हाँ साइकोलॉजी। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन को कौन से मौजू, कौन से सब्जेक्ट में उनको महारत हासिल थी? तो वो था साइकोलॉजी। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है। अगला सवाल कि नफ्सियाती ज़ाविये के मुसन्निफ़ का नाम बताइए। तो वो है सैयद मोहम्मद मोहसिन। नफ्सियाती ज़ाविये के राइटर का नाम सैयद मोहम्मद मोहसिन। फटाफट आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर तीस कि मोहम्मद मोहसिन के कफ सानवी मजमुआ का नाम क्या है? कफसानवी लिखा गया है, देखिए अफसानवी लिखना चाहिए यहाँ पर। तो सैयद मोहम्मद मोहसिन के अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी की किताब का नाम क्या है? तो ऑप्शन में दिया रहेगा अनोखी मुस्कुराहट, आप लोगों को टिक कर देना है। अनोखी मुस्कुराहट जो है ना, ये कहानी का किताब है सैयद मोहम्मद मोहसिन का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। I hope आप लोग अपने हिसाब से आंसर दे रहे होंगे। बहुत अच्छी बात है अगर आप लोग अपने हिसाब से आंसर दे रहे हैं, एकदम सही सही दे रहे हैं, तो you have to proud of you. आप लोग को अपने आप पर गर्व होना चाहिए कि आप लोग सही सही आंसर दे रहे हैं। अगर आप लोग का आंसर गलत हो जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, निराश नहीं होना है। सही आंसर तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ ना, उसको याद करते चलना है। ठीक है, सैयद मोहम्मद मोहसिन के एक शेरी मजमुआ का नाम क्या है? उसका नाम है ज़ख्म के फूल।
शेर शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी की किताब का नाम है ज़ख्म के फूल, जो कि सैयद मोहम्मद मोहसिन का लिखा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस साल मोहम्मद मोहसिन अपनी अहलिया के साथ हज का फ़राइज़ अदा किए? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में सैयद मोहम्मद मोहसिन जो है ना अपनी अहलिया यानी कि वाइफ के साथ हज करने गए थे। आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कहाँ हुआ? तो दिल्ली में हुआ था। मोहम्मद मोहसिन के कितने औलाद थे? तीन बेटे और चार बेटियाँ थीं। और महमूद आगे चलकर क्या बन गया? तो डिप्टी कलेक्टर बन गया। कमर जहाँ की तारीख़ पैदाइश क्या है? तो उन्नीस सौ इक्यावन में कमर जहाँ की पैदाइश हुई थी। फास्ट करा रही हूँ ना, तो आप लोग भी फास्ट लगाने की कोशिश करें अपने हिसाब से आंसर। ठीक है, कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है? तो समस्तीपुर ज़िला से। आगे बढ़ते हैं, कमर जहाँ के वालिद का नाम क्या है? तो उनके पिताजी का नाम है सैयद अताउल हक। ऑप्शन में दिया रहेगा आप लोग को सैयद अताउल हक, टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, कमर जहाँ का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से है? तो भागलपुर यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पटना यूनिवर्सिटी से कमर जहाँ ने किस सब्जेक्ट में एमए और पीएचडी किया? तो उर्दू सब्जेक्ट में कमर जहाँ जो है एमए और पीएचडी किए थे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की कटी हुई शाख किसका अफसाना है? तो कमर जहाँ का। कमर जहाँ का पहला अफसानवी मजमुआ, पहला कहानी के किताब का नाम बताना है, तो वो है जुनून वफ़ा। आगे बढ़ते हैं, कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद थीं? तो कमर जहाँ जो है ना वो भागलपुर यूनिवर्सिटी में उस्ताद यानी कि टीचर थी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, निगार अज़ीम का असल नाम क्या है? रियल नेम, ये कितना बार पूछा है, मतलब तीन सौ का तीन सौ तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ही है, लेकिन इसमें भी जो मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ कि ये कितना बार पूछा जा चुका है उसको तो अभी क्या भी याद कर लीजिए। मतलब ये जितना भी मैं करा रही हूँ ना तीन सौ का तीन सौ अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए एक भी क्वेश्चन का आप लोगों को छोड़ना नहीं है, हर एक क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर याद होना चाहिए। तो यहाँ पर सवाल पूछा गया है निगार अज़ीम का रियल नेम बताना है, तो वह है मलिका महर निगार, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो निगार अज़ीम का जो अफसाना कहानी आशियाना है वो हम लोग के बुक में दिया गया है पढ़ने को, यानी कि हम लोग के सिलेबस में है। आगे बढ़ते हैं, जुनून जुनून वफ़ा की इशाअत कब हुई? तो जुनून वफ़ा की इशाअत हुई थी यानी कि प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ छियासठ में माहनामा सुबह नौ, सुबह नौ के माहनामा से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था जुनून वफ़ा। आगे बढ़ते हैं, कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुआ का नाम बताएं, तो उनके एक अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का नाम बता देना है, तो देखिए जवाब में लिख दिया गया है चारागर। ठीक है, निगार अज़ीम ने किस मजमून में एमए किया? तो उर्दू और फ़ारसी में जो है ना निगार अज़ीम एमए की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कमर जहाँ ने अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़ कहाँ से किया? तो सुंदरवती महिला कॉलेज से कमर जहाँ अपनी तदरीसी कैरियर की आगाज़ की थी। आगे बढ़ते हैं, यानी कि शुरुआत की थी। निगार अज़ीम किस कॉलेज से पीएचडी की डिग्री हासिल की? तो जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से निगार अज़ीम पीएचडी की डिग्री हासिल की। Next question, question number 51, इक्यावन नंबर सवाल कि निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में मजमुआ यानी कि किताब जो है ना गहन, वो प्रकाशित हुआ था। आगे बढ़ते हैं। निगार अज़ीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? तो नफ्सियाती यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है, साइकोलॉजिकल स्टोरी है। ठीक है, निगार अज़ीम का जो कहानी आशियाना ये किस तरह का कहानी है? तो ऑप्शन में दिया रहेगा नफ्सियाती, टिक कर देना है आप लोगों को। आगे बढ़ते हैं। निगार अज़ीम का सफ़रनामा का क्या नाम है? तो निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम है गर्द आवारगी, जवाब में लिख दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। निगार अज़ीम का पहले निगार अज़ीम के पहले अफसाना का नाम क्या है? पहला कहानी का नाम बताना है, तो उसका नाम है अक्स, जो कि उन्नीस सौ नब्बे में प्रकाशित हुआ। ये इसलिए मैं बता दी ना ताकि अगर क्वेश्चन पूछे कि निगार अज़ीम का पहला अफसाना अक्स कब प्रकाशित हुआ था, कब शाये हुआ था, तो आप लोग बता सके कि उन्नीस सौ नब्बे में प्रकाशित हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो संगीन संगीन यानी कि सीरियस मसला है ग्लोबल वार्मिंग, क्योंकि जैसे जैसे पृथ्वी के टेम्परेचर में इजाफा हो रहा है, बढ़ंती हो रही है, तो ये हमारे लिए सीरियस बात है ना, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बात है। तो इसीलिए ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन यानी कि सीरियस मसला है। क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो 2007 में हुई थी। ये भी मोस्ट, मतलब आप बोल सकते हैं मोस्ट वीवीआई, हर साल आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है। क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो 2007। आगे बढ़ते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है? तो इकतीस प्रतिशत के इजाफा हुआ है, बढ़ंती हुई है कार्बन डाइऑक्साइड गैस में। Next question, question number 58 कि ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर पिछले 100 बरस में कितना बढ़ गया है? 100 सालों में कितना बढ़ गया है ज़मीन का टेम्परेचर? तो 0.75 डिग्री सेंटीग्रेड जो है ना बढ़ गया है टेम्परेचर पृथ्वी का। ऑप्शन में आप लोग को दिया रहेगा 0.75, ध्यान रहे 0.75 ही डिग्री देखकर आप लोग लगाएं, क्योंकि ऑप्शन में इस तरह भी देता है ज़ीरो सात पॉइंट फाइव पॉइंट पॉइंट इधर दे देगा और सात पाँच इधर दे देगा, या फिर इस तरह दे देगा ज़ीरो सेवन फाइव पॉइंट ज़ीरो इस तरह। तो जिस भी ध्यान से देख लेना है zero point seven five degree centigrade, उसी को टिक करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 59 नंबर सवाल कि मीथेन गैस में कितना इजाफा हुआ है? तो एक सौ उनचास प्रतिशत का इजाफा यानी कि बढ़ंती हुआ है मीथेन गैस में। सोचिए, मीथेन गैस को ही ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। ठीक है, 60 नंबर सवाल कि बाल विज्ञान कांग्रेस, यहाँ पर बालू आ गई लिखा गया है, गलती से टाइप हो जाता है, आप लोग जानते हैं उर्दू टाइपिंग एकदम आप बोल सकते हैं थोड़ी थोड़ी गलती होती रहती है उर्दू टाइपिंग में। तो यहाँ पर बालू आ गई नहीं होगा, बाल विज्ञान कांग्रेस 2007 हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाक़द हुआ? तो बाल विज्ञान कांग्रेस जो है वो 2007 ईस्वी में हिंदुस्तान के शहर दीमापुर में मुनाक़द हुआ था, स्थापित किया गया था। ठीक है, मीथेन गैस की पैदावार है तो धान का खेत, धान के खेत से ही सबसे ज़्यादा मीथेन गैस निकलता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 62 है कि अमेरिका के साबिक नायब सदर कौन थे? तो वो थे एलगोरे। इट में भी ये क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इम्पोर्टेंट समझते हुए इसको भी याद कर लें। सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है, सारे क्वेश्चन का आंसर याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, 63 नंबर सवाल कि बाल विज्ञान कांग्रेस के क्या मौज़ूआत थे? तो बाल विज्ञान कांग्रेस जो स्थापित किया गया था हिंदुस्तान के शहर दीमापुर में, उसका मौजू था पॉल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि किसी तरह पॉल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग को कम करना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कि बाल विज्ञान कांग्रेस, बाल विज्ञान कांग्रेस के 5 दिनों के कॉन्फ्रेंस में कितने तलबा व तलबात को शिरकत करने का मौका दिया गया था? तो 556 तलबा और तलबात, छात्र एवं छात्राओं को शिरकत करने का मौका दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि बाल विज्ञान कांग्रेस में कितना, कितने असातिज़ा हिस्सा लिए? यानी कि बाल कांग्रेस नाम का जो कॉन्फ्रेंस हुआ था हिंदुस्तान के शहर दीमापुर में, उस कॉन्फ्रेंस में कितने असातिज़ा यानी कि कितने टीचर हिस्सा लिए थे? तो 1165 टीचर जो है ना वो उसमें हिस्सा लिए थे। सर सैयद के वालिद का नाम क्या था? पिताजी का नाम था मीर मुतक्की। याद रखना है, ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है। All question is most important for you, so don't forget to remember all the question. किसी भी क्वेश्चन को आप लोग को छोड़ना नहीं है, भूलना नहीं है कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और सारे क्वेश्चन को आप लोग को याद कर लेना है, सारे क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? तो वो है रिया। रिया नाम का निबंध हम लोग के बुक में है सर सैयद अहमद खां का। आगे बढ़ते हैं, कमर जहाँ का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो कटी हुई शाख नाम का जो कहानी है वो हम लोग के बुक में है। सर सैयद अहमद खां की पैदाइश कब हुई? तो 1817 में सर सैयद अहमद खां की पैदाइश हुई थी। सर सैयद के वालिदा का नाम क्या था? अजीज़ुन्निसा बेगम, यानी कि माँ का नाम अजीज़ुन्निसा बेगम। आगे बढ़ते हैं, सर सैयद ने अलीगढ़ में कौन सा अदारा कायम किया? तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कब कायम किए? तो 1878 में कायम किए थे, यानी कि स्थापित किए थे। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना नाम क्या है? मोहम, एक मिनट, मोहम्मडन, यहाँ पर मोहम्मडन रहेगा। ठीक है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना नाम था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। ठीक है, अगर क्वेश्चन पूछता है ऑप्शन में दिया रहेगा मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, टिक कर देना है उसको। आगे बढ़ते हैं, असारुल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कितना बार पूछा है, वो है सर सैयद अहमद खां की। असारुल सनादीद किसकी क्रिएशन है, किसकी तसनीफ़ है? तो सर सैयद अहमद खां की। आगे बढ़ते हैं, सर सैयद अहमद खां को सर का खिताब कब मिला? तो 1878 में मिला था सर का खिताब सर सैयद अहमद खां को।
उंगलिस्तान से वापस आकर सर सैयद ने कौन सा रिसाला जारी किया? तो उस रिसाला का नाम था तहज़ीबुल अखलाक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो अदब का पहचान नाम का जो मजमून है इसके मजमून निगार doctor Abdul Mughni. Next question, question number seventy eight कि अट्ठारह सौ बासठ में सर सैयद ने गाज़ीपुर में कौन सा सोसाइटी बनाया? तो वो था साइंटिफिक सोसाइटी कायम किए थे सर सैयद अहमद खां। अदब की पहचान किस तरह का मजमून है? तो अदब की पहचान जो है ना ये एक तनकीदी मजमून है। अब्दुल मुगनी कब पैदा हुए? उन्नीस सौ चौंतीस में अब्दुल मुगनी की पैदाइश हुई थी। अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो यहाँ से आप लोग का देखिए ऑप्शन स्टार्ट है। यहाँ तक अस्सी नंबर सवाल तक मैं आप लोगों को बोली ना, अस्सी नंबर सवाल तक आप लोगों को डायरेक्ट आंसर मिलेगा। अब इक्यासी नंबर सवाल से आप लोगों को ऑप्शन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए इक्यासी नंबर सवाल कि अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है, और यहाँ पर चार ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा। ऑप्शन ए में है कलीमुद्दीन कलीमुद्दीन अहमद, बी में है अब्दुल मुगनी, सी में है अख्तर अख्तर रवेनवी और डी में है सर सैयद अहमद खां। तो अब आप लोग ऑप्शन, चारों ऑप्शन देखकर आंसर बताना शुरू कर दें। अब यहाँ से आप लोग का ऑप्शन स्टार्ट हो चुका है। चार ऑप्शन है, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो आप लोग को पता होगा वो है डॉक्टर अब्दुल मुगनी, यानी कि option number B is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे, अब्दुल मुगनी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें अब्दुल मुगनी की किताब कौन है? चार ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन ए में है खुशबू, बी में है आब हयात, सी में है जादू एतदाल और डी में है उर्दू तनकीद पर एक नज़र। बताएं अब्दुल मुगनी की किताब कौन सी है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। अब आप लोगों को I hope answer करने में मज़ा आ रहा होगा क्योंकि चार ऑप्शन दिख रहा है और आप लोगों को बताना है सही आंसर। तो अब्दुल मुगनी की किताब, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है जादू एतदाल। इन चारों ऑप्शन में से option number C is the right answer. जादू एतदाल जो है ना अब्दुल मुगनी की लिखी हुई किताब है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83 कि अब्दुल मुगनी के वालिद का नाम क्या है? उनके पिताजी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में अब्दुल गफूर, बी में अब्दुल शकूर, सी में अब्दुल रऊफ़ और डी में अब्दुल वदूद। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अब्दुल रऊफ़। बहुत सारे लोग कहते हैं, कमेंट में बोल रहे थे कि ऑप्शन नंबर ए होगा, लेकिन ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाने वाला है। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C is the right answer. Abdul Mughni के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था अब्दुल रऊफ़, अब्दुल रऊफ़ याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल किया? ऑप्शन ए में है मदरसा शमसुल हुदा, बी में है मदरसा इमदादिया, सी में है मदरसा सुलेमानिया और डी में है मदरसा अनवारुल उलूम। तो बताएं अब्दुल मुगनी ने किस मदरसे में तालीम हासिल किया, कौन से मदरसे से वो शिक्षा हासिल किए थे, पढ़ाई लिखाई किए थे? इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A is the right answer, Madrasa Shamsul Huda. Next question, अब्दुल मुगनी का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में है 2005, बी में है 2006, सी में है 2007 और डी में है 2008। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 2006 में अब्दुल मुगनी का इंतकाल हो गया था। आगे बढ़ते हैं, भीमराव अंबेडकर के वालिदा का नाम बताना है, माँ का नाम। ऑप्शन ए में है भीमबाई, बी में है पुतलीबाई, सी में है रामाबाई और डी में है लक्ष्मीबाई। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भीमबाई। भीमराव अंबेडकर की वालिदा यानी कि माँ का नाम था भीमबाई। आप लोग को पता होगा, ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में अठारह सौ तिरानवे, बी में अठारह सौ बानवे, सी में अठारह सौ इक्यानवे और डी में है अठारह सौ नब्बे। फटाफट आंसर बताएं। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अठारह सौ इक्यानवे। आई होप आप लोग ऑप्शन नंबर सी लगाए होंगे। अगर आप लोग अपने हिसाब से ऑप्शन नंबर सी लगाए हैं अठारह सौ इक्यानवे तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट हम लोग करेंगे क्योंकि आप लोग क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं। ठीक है, मैं आप लोगों को एक बार करा चुकी हूँ और ये दोबारा हम लोग आप बोल सकते रिवाइज हो रहा है आप सभी लोगों का, तो फास्ट मैं करा रही हूँ। भीमराव अंबेडकर के वालिद फ़ौज के किस अहद से रिटायर हुए थे? ऑप्शन ए में है सूबेदार, बी में है मेजर, सी में है कमांडर और डी में है ब्रिगेडर। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, आप लोग को पता होगा कि भीमराव अंबेडकर के वालिद जो हैं पिताजी, वो फ़ौज के मेजर के ओहदे से, मेजर के आप बोल सकते हैं पोस्ट से रिटायर हुए थे, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, भीमराव की शादी किससे हुई? ऑप्शन ए में है भीमबाई, बी में है पुतलीबाई, सी में है रामाबाई और डी में है लक्ष्मीबाई। इसका भी आंसर आप लोगों को पता होगा, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन। सही answer option number C Ramabai. जी हाँ, आप लोग अब अगर ऑप्शन नंबर सी लगाए हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अब अगला सवाल है सवाल नंबर नब्बे, नाइन्टी नंबर सवाल कि भीमराव अंबेडकर आज़ाद हिंदुस्तान में किस ओहदे पर फायज़ हुए? भीमराव अंबेडकर स्वतंत्र भारत के किस पोस्ट पर उनको स्थापित किया गया? ऑप्शन ए में है वज़ीर तालीम, बी में है वज़ीर रेल, सी में है वज़ीर कानून और डी में है वज़ीर दाखिला। सही आंसर आप लोगों को पता होगा ऑप्शन नंबर सी, जी हाँ वज़ीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भीमराव अंबेडकर का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ पचपन, बी में उन्नीस सौ छप्पन, सी में उन्नीस सौ सत्तावन, डी में है उन्नीस सौ अंठावन। Right answer is option number B, option number B is the right answer. उन्नीस सौ छप्पन में भीमराव अंबेडकर का इंतकाल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92 कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किए? अपनी जॉब की शुरुआत कौन से कॉलेज से किए थे? ऑप्शन ए में है बी एन कॉलेज, बी में है पटना कॉलेज, सी में है फ्लोरेंस कॉलेज और डी में है कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा option number B Patna college से डॉक्टर अब्दुल मुगनी अपनी मुलाजमत का आगाज़ किए थे, अपने जॉब की शुरुआत किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 93 नंबर सवाल कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में है फैज़ाबाद, बी में है औरंगाबाद, सी में है मुजफ्फरपुर और डी में है लाहौर। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी औरंगाबाद।
औरंगाबाद में पैदा हुए थे। आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर अब्दुल मुगनी की तालीम कहाँ तक है, कहाँ तक पढ़ाई किए थे? ऑप्शन ए में है आठवीं दर्जा, बी में है मैट्रिक, सी में इंटर और डी में है आलिम। तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ना वो आलिम तक पढ़ाई किए थे, यानी कि option number D is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर डी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। अगला सवाल है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी किसको नज़र की मुलाजमत से सबकदोश हुए? तो यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी किसको नज़र की मुलाजमत से सबकदोश हुए, यहाँ पर थोड़ा सा तो मिस्टेक हुआ है। आ, किसको नज़र की मुलाजमत से नहीं होगा, किस मुलाजमत से सबकदोश हुए, ठीक है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ना वो किस मुलाजमत यानी कि कौन से जॉब से रिटायर कर गए? ऑप्शन ए में है बी एन कॉलेज, बी में है पटना कॉलेज, सी में फ्लोरेंस कॉलेज और डी में है आ, कोई नहीं। हाँ, तो अब समझ में आया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ना किस कॉलेज से, यहाँ पर कॉलेज होना चाहिए तो को नज़र लिखा गया है, यही उर्दू टाइपिंग में थोड़ी सी गलती हो जाती है, यहाँ पर कॉलेज रहेगा। डॉक्टर अब्दुल मुगनी किस कॉलेज से, किस कॉलेज की मुलाजमत से सबकदोश हुए, यानी कि कौन से कॉलेज के जॉब से रिटायर हुए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, B N college से रिटायर कर गए थे डॉक्टर अब्दुल मुगनी। आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में कौन अब्दुल मुगनी की किताब नहीं है? ऑप्शन ए में है जादू एतदाल, बी में है नुक्ता नज़र, सी में है तश्कील जदीद और डी में है गर्दावारगी। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, गर्दावारगी जो है ना ये अब्दुल मुगनी की किताब नहीं है। आगे बढ़ते हैं। भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है मियो छावनी, बी में है तरेगना, सी में है महू सेंट्रल इंडिया और डी में है खगोल। आप लोग को पता होगा कि भीमराव अंबेडकर की पैदाइश जो है ना वो हुई थी महू सेंट्रल इंडिया में, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। भीमराव के वालिद का नाम क्या है? पिताजी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है रामजी मालोजी सत्यपाल, बी में है रामजी मालोजी सकपाल, सी में है रामजी दीनानाथ सकपाल और डी में है सोमनाथ सकपाल। इसका भी आंसर एकदम ये भी हलवा क्वेश्चन है। भीमराव अंबेडकर के पिताजी का नाम था, हाँ, option number B is the right answer, Ramji Maloji Sakpal. याद रखिएगा यहाँ पर सत्यपाल भी लिखा है। तेजी में, जल्दबाजी में आप लोग इसको मतलब बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना ध्यान से नहीं देखते हैं, स्टार्टिंग में ही लगता है कि ये सकपाल लिखा हुआ है और ऑप्शन नंबर ए लगा कर चले जाते हैं। ध्यान से देखना है सकपाल ठीक से लिखा है कि नहीं, इस तरह होना चाहिए सकपाल, रामजी मालोजी सकपाल, ठीक है, ध्यान से देख कर लगाना है। आगे बढ़ते हैं। भीमराव को सभी लोग बचपन में क्या कहकर पुकारते थे? ऑप्शन ए में है अंबेडकर, बी में है भीमा, सी में है भीमराव और डी में है राव। तो इसका भी आंसर आप लोगों को पता होगा। सही आंसर हाँ, option number B is the right answer, Bhima कहकर पुकारा जाता था भीमराव अंबेडकर को बचपन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
आई होप आप लोग लाइक शेयर वगैरह कर दिए होंगे। अगर अभी तक शेयर नहीं किए हैं वीडियो को तो शेयर ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें अभी तक लाइक नहीं किए तो, और चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सौ नंबर सवाल पर हम लोग आ चुके हैं, सवाल नंबर हंड्रेड आपके स्क्रीन के ऊपर है। सवाल पूछा जा रहा है कि भीमराव के दादाजी कहाँ के रहने वाले थे? ऑप्शन ए में है सितारा, बी में है सेंट्रल इंडिया, सी में है अम्बावाड़े और डी में है वजीरकोट। तो ये भी मैं आप लोग को हर एक चीज़ पढ़ा चुकी हूँ और इनफैक्ट ये सारा क्वेश्चन करा भी चुकी हूँ, दोबारा करें तो आप लोग को पता होगा इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, अम्बावाड़े के रहने वाले थे भीमराव के दादाजी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भीमराव अंबेडकर आगरा से चलकर कौन से मजहब को इख्तियार कर लिए? आगरा से नहीं, आगे चलकर। भीमराव अंबेडकर जो है ना, आगे चलकर कौन सा मजहब, कौन से धर्म को अपना लिए? ऑप्शन ए में है बुद्ध, बी में है जैन, सी में है हिंदू और डी में है मुस्लिम। तो भीमराव अंबेडकर जो है ना वो आगे चलकर बुद्ध मजहब को अपना लिए, यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर ए लगाए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि बी ए करने के लिए भीमराव ने किस कॉलेज में दाखिला लिया? ऑप्शन ए में है सीडी होम कॉलेज, बी में है लंदन कॉलेज, सी में एल्फिंस्टन कॉलेज और डी में है पटना कॉलेज। तो बीए करने के लिए भीमराव अंबेडकर जो है ना वो एल्फिंस्टन कॉलेज में दाखिला लिए थे, यानी कि option number C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ चालीस, बी में उन्नीस सौ इकतालीस, सी में उन्नीस सौ बयालीस और डी में उन्नीस सौ तिरालीस। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में लुत्फुर रहमान की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एम एल ए रहे? ऑप्शन ए में है कांग्रेस, बी में है बीजेपी, सी में है राजद और डी में है जेडीयू। तो लुत्फुर रहमान जो है ना वो पार्ट कौन से पार्टी के एम एल ए थे? तो जेडीयू। जेडीयू इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राजद। हाँ, option number C is the right answer, Rajad party के एमएलए थे लुत्फुर रहमान। आई होप आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। ध्यान रहे जेडीयू नहीं होगा, राजद होगा। Option number C is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसर क्या है? हाँ, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताएं। ऑप्शन ए में स्टेज, बी में है प्लॉट, सी में किरदार और डी में है मकाला। सारा का सारा इंपॉर्टेंट समझते हुए हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ और सारा करा चुकी हूँ ऑब्जेक्टिव, तो आप लोग को पता होगा कि ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसर, जी हाँ, स्टेज, बिल्कुल सही जवाब। Option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए में है रिया, बी में है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, सी में है अदब की पहचान और डी में है आलमी हिद्दत। बताइए लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून यानी कि निबंध हम लोग के बुक में दिया गया है, हम लोग को पढ़ना है, तो वो है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर।
ठीक है, option number B is the right answer. आगे बढ़े, अगला सवाल, लुत्फुर रहमान के वालिद का नाम क्या है? उनके पिताजी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में अब्दुल वदूद, बी में है अब्दुल माबूद, सी में है अब्दुल गफूर और डी में है अब्दुल शकूर। तो लुत्फुर रहमान के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था Abdul Ghafoor. Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 108 कि लुत्फुर रहमान कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में अलीगढ़, बी में रायबरेली, सी में फैज़ाबाद और डी में बनियारपुर। तो लुत्फुर रहमान की पैदाइश हुई थी बनियारपुर में, यानी कि option number D is the right answer. सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। 109 नंबर सवाल है कि लुत्फुर रहमान का आबाई वतन कहाँ है? ऑप्शन ए में है दरभंगा, बी में है रायबरेली, सी में फैज़ाबाद और डी में है बनियारपुर। तो लुत्फुर रहमान का आबाई वतन जो है ना, लुत्फुर रहमान का आबाई वतन वो दरभंगा है। Option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। 110 नंबर सवाल कि आर्यभट्ट की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है बिहार, बी में है झारखंड, सी में उड़ीसा और डी में आसाम। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। सही answer option number A Bihar. ठीक है, बिहार में आर्यभट्ट की पैदाइश हुई थी। आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया? ऑप्शन ए में है गया, बी में है तरेगना, सी में पटना और डी में है खगोल। तो ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन, इसका सही आंसर हाँ ऑप्शन नंबर बी साफ साफ दिख जा रहा है, तरेगना में आर्यभट्ट अपना तजर्बागाह कायम किए थे, रिसर्च सेंटर आप बोल सकते हैं खोले थे, जहाँ पर वो बैठकर रिसर्च किया करते थे, तहकीक किया करते थे। ठीक है, हिंदुस्तान में गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा जा चुका है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑप्शन ए में है जमहूरी दौर, बी में तरक्की पसंद दौर, सी में है सुनहरा दौर और डी में है तारीख दौर। तो हिंदुस्तान में गुप्त दौर को सुनहरा दौर कहा जाता है, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, आर्यभट्ट का ताल्लुक किस दौर से था? ऑप्शन ए में है गुप्त अहद, बी में मुगलिया अहद, सी में मौर्य अहद और डी में ब्रिटिश अहद। तो आर्यभट्ट का ताल्लुक था गुप्त अहद से, यानी कि option number A is the right answer. 113 number सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, लुत्फुर रहमान के वालिदा यानी कि माँ का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है ज़बीदा बेगम, बी में है सलीमा बीबी, सी में है रुखसार बेगम और डी में है बीबी आमना। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी बीबी आमना था लुत्फुर रहमान के वालिदा यानी कि माँ का नाम बीबी आमिना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में कौन सा कौन लुत्फुर रहमान की लिखी हुई शायरी का मजमुआ नहीं है? ऑप्शन ए में है ताजगी बरगनवा, बी में है बोसैनम, सी में है सनम आशना और डी में है नक़द निगाह। बताएं चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें लुत्फुर रहमान का लिखा हुआ शायरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी डायरेक्ट दिख जा रहा है, नक़द व निगाह जो है ना ये लुत्फ़ुर रहमान का लिखा हुआ शायर शायरी मजमुआ नहीं है, मतलब आप बोल सकते हैं शायरी का किताब नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लुत्फ़ुर रहमान के मजमून निगार के अलावा, लुत्फ़ुर रहमान के मजमून निगार के अलावा और क्या मखसूस मौज़ूआत रहे? तो ऑप्शन ए में है तनकीद, बी में है शायरी, सी में है अफसाना निगारी और डी में है सभी। बताएं, मतलब लुत्फ़ुर रहमान जो है ना मजमून निगारी के अलावा, मजमून लिखने के अलावा और कौन कौन से मौज़ूआत मतलब उनके रहे और कौन कौन से आप बोल सकते हैं सिन्फ़ वो लिखें, कौन कौन से सिन्फ़ में वो तबा आजमाएँ, तो बताएं फटाफट। इसका सही आंसर हो जाएगा सवाल नंबर एक सौ सोलह है, सही जवाब ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, सभी, यानी कि लुत्फ़ुर रहमान मजमून के अलावा तनकीद भी लिखा करते थे, शायरी भी लिखा करते करते थे और अफसाना निगारी भी किए थे, यानी कि option number D is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लुत्फ़ुर रहमान अपनी तदरीसी खिदमात का आगाज़ किस यूनिवर्सिटी से किए? ऑप्शन ए में है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, बी में है भागलपुर यूनिवर्सिटी, सी में है लाहौर यूनिवर्सिटी और डी में है पटना यूनिवर्सिटी। तो लुत्फ़ुर रहमान अपनी तदरीसी खिदमात का आगाज़ यानी कि टीचिंग सर्विस की शुरुआत जो है ना वो स्टार्ट किए थे भागलपुर यूनिवर्सिटी से, यानी कि option number B is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि आर्यभट्ट ने किस साइंसदां की रहनुमाई की थी? लो भाई, ये भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ऑप्शन ए में है गैलीलियो, बी में है पाइथागोरस, सी में है टॉमस एडिसन और डी में है अबुल कलाम आज़ाद। तो आप सभी लोगों को इसका आंसर पता होगा, बताएं what is the right answer of this question. जी हाँ, option number B is the right answer, Pythagoras. Pythagoras नाम के साइंटिस्ट थे जिसकी रहनुमाई आर्यभट्ट ने किए, आर्यभट्ट किए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आर्यभट्ट की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है पाँच सौ चौहत्तर ईस्वी, बी में है पाँच सौ चौंसठ ईस्वी, सी में है चार सौ छिहत्तर ईस्वी और डी में है सात सौ अठहत्तर ईस्वी। आप लोग को पता होगा कि आर्यभट्ट की पैदाइश हुई थी हाँ चार सौ छिहत्तर ईस्वी, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। निज़ाम आशारिया की तलाश किसने किया, यानी कि डेसिमल सिस्टम की खोज किसने की? ऑप्शन ए में है भीमराव अंबेडकर, बी में है आर्यभट्ट, सी में है, एक मिनट रुक जाए रुक जाए, ऑप्शन नंबर सी, हाँ ये रहा, ऑप्शन नंबर सी में है लुत्फुर रहमान और डी में है गैलीलियो। बताएं, ये है बी और ये है सी, ये है ए, ए बी सी डी। बताएं, निज़ाम आशारिया की तलाश किए थे, ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है, वो है आर्यभट्ट, यानी कि option number B is the right answer. Decimal system की खोज आर्यभट्ट ने किया था। यहाँ तक कि पृथ्वी गोल है कि चपटी है, ये सब जो है ना आर्यभट्ट बताए थे। आप बोल सकते हैं ग्रहण कैसे लगता है, ये हर एक चीज़ तो आर्यभट्ट ऑप्शन में दिखाई देगा, तो आप लोग को टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं। किसी सैयारा या सितारा पर जज़वी या मुकम्मल तौर पर पर्दा पड़ जाने को क्या कहते हैं? किसी सैयारा या सितारा यानी कि किसी भी प्लानेट या फिर किसी भी सितारे पर जज़वी यानी कि आधा या फिर मुकम्मल पूर्ण रूप से परछाई पड़ने को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है ज़माना, बी में है घूमना, सी में है ग्रहण और डी में है इल्म नजूम। आप लोग को पता होगा, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन। सही जवाब हाँ ऑप्शन नंबर सी ग्रहण कहते हैं। किसी भी प्लानेट, किसी भी ग्रह या फिर किसी भी सितारा पर किसी दूसरे सितारा का, दूसरे प्लानेट का आधा या फिर पूरा जो साया पड़ता है ना, परछाई पड़ता है, उसी को कहते हैं हम लोग ग्रहण। आगे बढ़ते हैं, इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण कब लगा? ऑप्शन ए में है जून 2008, बी में है जुलाई 2009, सी में है अगस्त 2011 और डी में है सितंबर 2003। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जुलाई 2009 ईस्वी में लगा था इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण। आगे बढ़ते हैं, नासा के एक साइंसदां जो 2009 में पेश आने वाले सूरज ग्रहण पर 20 सालों तक तहकीकी काम करते रहे, उनका नाम क्या था? ऑप्शन ए में है आर्यभट्ट, बी में है एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद, सी में अल्लामा इकबाल और डी में है जे एंडरसन। नासा के एक साइंटिस्ट थे जो 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला था ना, तो उस लगने वाले सूरज ग्रहण के लिए वो 20 सालों से तहकीक कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे, तो उनका नाम था जे एंडरसन, यानी कि option number D is the right answer. I hope आप लोग ऑप्शन नंबर डी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जे एंडरसन ने 2008 में कितने सफ़ात पर तफसीली रिपोर्ट पेश की? तो आप लोगों को पता होगा, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन, कितने सफ़ात पर? हाँ, 200 सफ़ात, यानी कि 200 पेज पर एक तफसीली रिपोर्ट पेश किए थे, विस्तार से लिख कर बताए थे कि जो 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला है कहाँ लगेगा, किस तरह, मतलब क्या क्या खसूसियत है उस सूरज ग्रहण में, ये सारी चीज़ें। तो 200 सफ़ात पर, 200 पेज पर ये तफसीली रिपोर्ट पेश किए थे जे एंडरसन, जे एंडरसन साहब। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जे एंडरसन की रिपोर्ट के मुताबिक 2009 के सूरज ग्रहण के मुशाहिदा के लिए मुनासिब तरीन मुकाम क्या था? 2009 के सूरज ग्रहण को देखने के लिए जे एंडरसन के रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा सही मुकाम था, यानी कि सही जगह था, मुनासिब तरीन स्थान कौन सा था? ऑप्शन ए में है तरेगना, बी में है लाहौर, सी में है पटना और डी में अमीनाबाद। आप लोगों को आंसर पता होगा, सही आंसर हाँ option number A is the right answer, Taregna. Taregna सबसे अच्छा जगह था 2009 के सूरज ग्रहण को देखने के लिए। तरेगना के मानी क्या है बताना है। ऑप्शन ए में है तारे गिनना, बी में है चांद देखना, सी में है तैरना और डी में है शर्मिंदा होना। तो तरेगना का मानी होता है तारे गिनना, यानी कि option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। 2009 का सूरज ग्रहण कितने बजे पेश आने वाला था? ऑप्शन ए में है सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट, बी में है सुबह छः बजकर इक्कीस मिनट, सी में है शाम चार बजकर उनचास मिनट और डी में है शाम पाँच बजकर पैंतालीस मिनट। तो बताएं 2009 का सूरज ग्रहण कितने बजे पेश आने वाला था? सही जवाब मैं आप लोगों को बता देती हूँ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट।
आगे बढ़ते हैं। 128 नंबर सवाल है कि तरेगना पटना से दक्कन जानिब कितने किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है? ऑप्शन ए में है 10, बी में है 20, सी में है 30 और डी में है 40। तरेगना जो है ना पटना से दक्कन जानिब 30 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है, यानी कि option number C is the right answer. Next question है कि जब चांद का साया सूरज पर पड़ता है तो कौन सा ग्रहण लगता है? ऑप्शन ए में है चांद ग्रहण, बी में है सूरज ग्रहण, सी में है जज़वी चांद ग्रहण और डी में है मुकम्मल चांद ग्रहण। तो बताएं जब चांद का साया, चांद का परछाई सूरज पर पड़ता है तो कौन सा ग्रहण लगता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सूरज ग्रहण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, तोबतल नसूह किसका नाविल है? ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है। ऑप्शन ए में है हादी रुसवा, बी में है प्रेमचंद, सी में है नज़ीर अहमद और डी में है अब्दुल हलीम। तो तोबतल नसूह जो है ना ये नाविल है किसका? हाँ, नज़ीर अहमद का, यानी कि option number C is the right answer, Nazir Ahmad. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नज़ीर अहमद के पहले नाविल का नाम क्या है? एक मिनट, ये क्या हो रहा है? हाँ ठीक है, ठीक है। नज़ीर अहमद के पहले नाविल का नाम ऑप्शन ए में है तोबतल नसूह, बी में है इब्नुल वक्त, सी में है रुआए सादका और डी में है मिरातुल उरूस। तो नज़ीर अहमद के पहला नाविल का नाम था मिरातुल उरूस, यानी कि option number D is the right answer. I hope आप लोग डी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नज़ीर अहमद की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है 1835, बी में 1836, सी में 1837 और डी में है 1838। तो सही जवाब आप लोगों को पता होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जी हाँ, 1836 में नज़ीर अहमद की पैदाइश हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम और तरबियत के लिए नाविल लिखे? ऑप्शन ए में है बेटों के लिए, बी में है मुसलमानों के लिए, सी में है बेटियों के लिए और डी में है रिश्तेदारों के लिए। पता होगा, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है कि नज़ीर अहमद जो है ना वो अपनी बेटियों के लिए नाविल लिखे थे, यानी कि option number C is the right answer. Nazir Ahmad का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में 1910, बी में 1911, सी में 1912 और डी में 1913। नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया था 1910 में, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। 135 नंबर सवाल कि नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िले में हुई? ऑप्शन ए में है मेरठ, बी में है मुरादाबाद, सी में है कानपुर और डी में है बिजनौर। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा 135 नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर डी बिजनौर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यूपी के किस ज़िले में? तो बिजनौर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फहमीदा नसूह की कौन थी? ऑप्शन ए में है बहन, बी में है बेटी, सी में है बीवी और डी में है दोस्त। तो फहमीदा आप लोगों को पता होगा वो नसूह की बीवी थी। Option number C is the right answer. अगर आप लोग सी लगाए हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। अब बताएं कि हमीदा नसूह की कौन थी? ऑप्शन ए में है बहन, बी में है बेटी, सी में है बीवी और डी में है दोस्त। तो सही जवाब आप लोग को पता होगा ऑप्शन नंबर बी बेटी थी हमीदा, मंझली बेटी। आगे बढ़ते हैं। नज़ीर अहमद कितने साल के थे कि उनके वालिद यानी कि पिताजी का इंतकाल हो गया? ऑप्शन ए में है सात, बी में है नौ, सी में है ग्यारह और डी में है तेरह। तो नज़ीर अहमद जो है ना वो अभी तेरह साल के ही थे कि उनके वालिद यानी कि पिताजी का इंतकाल हो गया। आगे बढ़ते हैं, डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। डिप्टी नज़ीर अहमद के वालिद का नाम क्या था? पिताजी का नाम ऑप्शन ए में है सादत अली, बी में है महमूद अली, सी में अब्दुल गफूर और डी में है अब्दुल हलीम, अब्दुल अब्दुल हमीद। तो सही जवाब हो जाएगा एक सौ उनतालीस नंबर सवाल का option number A, Saadat Ali नाम था डिप्टी नज़ीर अहमद के पिताजी का। आगे बढ़ते हैं, एक सौ चालीस नंबर सवाल कि अरबी और फ़ारसी की तालीम नज़ीर अहमद को किस से हासिल हुई? ऑप्शन ए में सादत अली, बी में अब्दुल गफूर आज़मपुरी, सी में है मौलवी नसरुल्लाह और डी में है अब्दुल कुद्दूस गंगोही। तो बताएं अरबी और फ़ारसी की तालीम शिक्षा जो है ना नज़ीर अहमद को किससे हासिल हुई, किससे मिली? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सादत अली। सादत अली यानी कि उनके पिताजी से ही नज़ीर मतलब उनको तालीम हासिल हुई थी अरबी और फ़ारसी की। आगे बढ़ते हैं, टेम्पल साहब में नज़ीर अहमद को कितने रुपए माहवार मिलता था? ऑप्शन ए में है तीस, बी में है चालीस, सी में है पचास और डी में है साठ। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चालीस रुपये माहवार मिलता था टेम्पल साहब में नज़ीर अहमद को। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नज़ीर अहमद कहाँ के डिप्टी इंस्पेक्टर हुए? ऑप्शन ए में है कानपुर, बी में है रामपुर, सी में है बेगूसराय और डी में है मुजफ्फरपुर। तो डिप्टी नज़ीर अहमद जो है वो कहाँ के डिप्टी इंस्पेक्टर बने थे? हाँ, Kanpur. Option number A is the right answer. ये तो साफ साफ आंसर दिख जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उर्दू के पहले नावल निगार कौन है? यानी कि उर्दू के पहले नावल लिखने वाले इंसान, नावल लिखने वाले नावल निगार कौन है बताएं। ऑप्शन ए में फ़रहतुल्लाह बेग, बी में है सर सैयद अहमद खां, सी में प्रोफेसर लुत्फुर रहमान और डी में है नज़ीर अहमद। एकदम आप लोग को आंसर दिखाई दे रहा होगा। जी हाँ, option number D is the right answer. ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है, आंख बंद करके आप लोग बता सकते हैं कि उर्दू के पहले नावल निगार कौन है? नज़ीर अहमद। नज़ीर अहमद, ये आप लोगों को तो भूलना ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नज़ीर अहमद पहला नावल लिखे थे मिरातुल मिरातुल उरूस, और वहीं से मतलब नावल लिखने की शुरुआत नज़ीर अहमद से ही मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, एक सौ चौवालीस नंबर सवाल कि मिरातुल उरूस की इशाअत कब हुई? ऑप्शन ए में है अट्ठारह सौ बहत्तर, बी में अट्ठारह सौ पचासी, सी में अट्ठारह सौ अट्ठासी और डी में अठारह सौ उनहत्तर। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अठारह सौ उनहत्तर में शाये हुआ था, प्रकाशित हुआ था। आगे बढ़ते हैं, अकबरी और असगरी किस नावल के किरदार हैं? ऑप्शन ए में है मिरातुल उरूस, बी में है निबातुन्नाश, सी में है रुआया सादका और डी में है तौबतुल नसू। आप लोग को पता होगा अकबरी और असगरी, ये भी मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ, बता चुकी हूँ। ये कौन से नावल के किरदार हैं? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, मिरातुल उरूस।
चलिए आगे बढ़ते हैं। तोबतुल नसूह की इशाअत कब हुई, कब प्रकाशित हुआ? ऑप्शन ए में है अठारह सौ पचासी, बी में अठारह सौ उनहत्तर, सी में उन्नीस सौ दस और डी में अठारह सौ सतहत्तर। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ सतहत्तर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि नज़ीर अहमद के आखिरी नाविल का नाम क्या है? ऑप्शन ए में है मीरातुल अरूस, मीरातुल उरूस, बी में है नबातुन नाश, सी में रुआए सादका और डी में है तोबतुल नसूह। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रुआए सादका जो है वो नज़ीर अहमद का आखिरी नाविल है। आई होप आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। रुआए सादका कब शाये हुआ, कब प्रकाशित हुआ ये? ऑप्शन ए में अठारह सौ चौरासी, बी में अठारह सौ उनहत्तर, सी में उन्नीस सौ दस और डी में अठारह सौ सतहत्तर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ चौरासी। Option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में कौन नज़ीर अहमद का नाविल नहीं है? ऑप्शन ए में फ़साना मुब्तला, बी में मीरातुल उरूस, सी में जादू एतदाल और डी में इब्नुल इब्नुल वक्त। तो नज़ीर अहमद का नाविल कौन नहीं है, आप लोग को बताना है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जादू एतदाल जो है ना ये नज़ीर अहमद का नाविल नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कितने साल की उम्र में नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया? ऑप्शन ए में इक्यावन, बी में तिरसठ, सी में उनचास और डी में चौहत्तर। सही आंसर ऑप्शन नंबर हाँ ऑप्शन नंबर डी चौहत्तर साल की उम्र में जो है ना नज़ीर अहमद का इंतकाल हो गया था। चलिए एक सौ पचास नंबर सवाल था, यानी कि आधा क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं और आधा बचा हुआ है, एक सौ पचास सवाल और करना है। तो देखिए फिर से मैं आप लोग को याद दिला दे रही हूँ कि अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें, वीडियो को लाइक कर दें अभी तक लाइक नहीं किए तो, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ये छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी तरफ से आप सभी लोगों से कि आप लोग लाइक शेयर वगैरह ज़रूर करें। चलिए डेढ़ आधा क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं डेढ़ सौ। अब यहाँ से एक सौ इक्यावन नंबर सवाल स्टार्ट हो रहा है। एक सौ इक्यावन नंबर सवाल है कि गालिब की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है सत्रह सौ छियानवे, बी में है सत्रह सौ संतानवे, सी में है सत्रह सौ अंठानवे और डी में है सत्रह सौ निन्यानवे। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ संतान सत्रह सौ संतानवे। ये तो साफ साफ दिख रहा है कि गालिब की पैदाइश सत्रह सौ संतानवे में हुई थी। आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए? ऑप्शन ए में है दिल्ली, बी में है रामपुर, सी में आगरा और डी में लखनऊ। मिर्ज़ा गालिब जो है ना वो पैदा हुए थे आगरा में, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम क्या था? ऑप्शन ए में नसरुल्लाह बेग, बी में अब्दुल्ला बेग, सी में ज़ियाउल्लाह बेग और डी में हशमतुल्लाह बेग। ये एकदम हलवा क्वेश्चन है। उनके पिताजी का नाम आप लोग को पता होगा। मिर्ज़ा गालिब के पिताजी का नाम क्या है? हाँ, अब्दुल्ला बेग, यानी कि option number B is the right answer. I hope B लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब हो, सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है खुतूत गालिब के एक मजमुआ का नाम क्या है? नाम बताना है। गालिब के खुतूत के मजमुआ यानी कि ख़त की किताब का नाम बताना है। ऑप्शन ए में मकातिब सर सैयद, बी में मकातिब मेहदी, सी में ऊद हिंदी और डी में गुबार खातिर। खुतूत गालिब यानी कि गालिब के खुतूत के मजमुआ का नाम, किताब का नाम है उद हिंदी, यानी कि option number C is the right answer. जिस भी ऑप्शन में आप लोग को उद हिंदी दिखाई देगा टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, शामिल निसाब, आप लोगों के सिलेबस में जो शामिल निसाब ख़त है तो उस ख़त को गालिब ने किसको मुखातिब किया है, किसके लिए लिखा है? ऑप्शन ए में है करामत हुसैन हमदानी, बी में अल्ताफ़ हुसैन हाली, सी में मुस्तफ़ा ख़ान शिफ्ता और डी में है सलामत हुसैन दरानी। तो सही जवाब हो जाएगा option number A, Karamat Husain Hamdani के नाम लिखे रहते हैं मिर्ज़ा गालिब ख़त। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैंने वह अंदाज़ तहरीर ईजाद किया है कि मुरासला को मुकालमा बना दिया है, यह कौल किसका है? ये तो आप लोगों को साफ साफ दिख जा रहा है कि इसका सही answer Ghalib, option number B is the right answer. Ghalib ने ही कहा है कि मैंने मुरासला को मुकालमा बना दिया है, यह कौल मिर्ज़ा गालिब का है। आगे बढ़ते हैं, गालिब का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में अठारह सौ छियासठ, बी में अठारह सौ सत्रह, सी में उन्नीस सौ बासठ और डी में अठारह सौ उनहत्तर। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हाँ अठारह सौ उनहत्तर में मिर्ज़ा गालिब का इंतकाल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गालिब का मज़ार कहाँ है? ऑप्शन ए में है आगरा, बी में है लखनऊ, सी में है दिल्ली और डी में है लाहौर। तो एक सौ अंठावन नंबर सवाल का सही जवाब क्या होगा? जी हाँ, option number C is the right answer, Delhi में गालिब का मज़ार है। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गालिब ने कितने खुतूत लिखे? ऑप्शन ए में है तीन सौ, बी में है छः सौ, सी में है नौ सौ और डी में है बारह सौ। गालिब जो है वो खुतूत लिखे थे टोटल मिलाकर अगर बात की जाए लगभग तकरीबन नौ सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, गालिब के खुतूत के किसी एक मजमुआ का नाम बताएं। ऑप्शन ए में है गुबार खातिर, बी में उर्दू मुअल्ला, सी में है अक्स और डी में मकातिब सर सैयद। सो बताएं फटाफट, what is the right answer of this question. जी हाँ, option number B is the right answer, Urdu Mualla. Ghalib के खुतूत के मजमुआ का नाम यानी कि ख़त की किताब का नाम बताना है। ऑप्शन में दिया दिया है उर्दू मुअल्ला, तो आप लोग को उर्दू मुअल्ला टिक कर देना है। अगर ऊद हिंदी दिया रहेगा तो ऊद हिंदी टिक कर देना है। दोनों जो है ना, उर्दू मुअल्ला और ऊद हिंदी, ये दोनों किताब खुतूत का किताब है जो कि मिर्ज़ा गालिब द्वारा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, मिर्ज़ा गालिब का पहले पहल तखल्लुस क्या था? स्टार्टिंग में मिर्ज़ा गालिब क्या तखल्लुस रखते थे? ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा, बी में है असद, सी में है गालिब और डी में है बेग। एकदम हलवा क्वेश्चन है, आप लोग को पता होगा सही जवाब। जी हाँ, option number B is the right answer. शुरुआत में मिर्ज़ा गालिब असद तखल्लुस रखते थे, फिर आगे जाकर चेंज कर लिए और मिर्ज़ा लगाने गालिब लगाना स्टार्ट कर दिए। मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है? लीजिए दूसरा क्वेश्चन वही पूछा है कि मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या है। ऑप्शन ए में है मिर्ज़ा, बी में असद, सी में गालिब और डी में बेग। पता होगा। शुरुआत में तो मिर्ज़ा गालिब असद तखल्लुस रखते थे, फिर बाद में जाकर चेंज कर लिए और मिर्ज़ा गालिब का तखल्लुस क्या हो गया?
गालिब हो गया, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। गालिब की शादी किससे हुई? ऑप्शन ए में है रज़िया सुल्ताना, बी में अजीज़ुन्निसा बेगम, सी में इज़्ज़तुन्निसा बेगम और डी में उमराव बेगम। तो गालिब की शादी हुई थी उमराव बेगम से, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। Option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिदा यानी कि माँ का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है रज़िया सुल्ताना, बी में अजीज़ुन्निसा बेगम, सी में इज़्ज़तुन्निसा बेगम और डी में उमराव बेगम। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इज़्ज़तुन्निसा बेगम जो है ना नाम है मिर्ज़ा गालिब की माँ का। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। एक सौ पैंसठ नंबर सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है, गालिब के चचा का नाम क्या था? ऑप्शन ए में नसरुल्लाह बेग, बी में अब्दुल्ला बेग, सी में ज़ियाउल्लाह बेग और डी में हशमतुल्लाह बेग। एकदम आंसर आप लोगों को साफ साफ दिखाई दे रहा होगा, ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ नसरुल्लाह बेग बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। आगे बढ़ते हैं। कितने साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी हो गई? ऑप्शन ए में है तेरह, बी में है चौदह, सी में है पंद्रह और डी में है सोलह। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, तेरह साल की उम्र में हो गई थी मिर्ज़ा गालिब की शादी। शहबाज की पैदाइश किस सूबे में हुई? ऑप्शन ए में है बंगाल, बी में है बिहार, सी में है कश्मीर और डी में है यूपी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिहार में अब्दुल गफूर शहबाज की पैदाइश हुई थी। तो option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ अड़सठ one hundred sixty eight number सवाल है कि शहबाज की पैदाइश किस साल हुई? ऑप्शन ए में अठारह सौ साठ, बी में है अठारह सौ इकसठ, सी में अठारह सौ बासठ और डी में अठारह सौ तिरसठ। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ साठ। चलिए आगे बढ़ते हैं। तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ़ का नाम बताएं। ऑप्शन ए में है कलीमुद्दीन, बी में है गालिब, सी में है शहबाज और डी में है शिबली नुमानी। तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर का नाम बताना है। सही आंसर हो जाएगा option number C Shahbaz, Abdul Ghafoor Shahbaz. I hope आप लोग सी लगाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। निसाब में शामिल ख़त में शहबाज ने अपनी बेटी को मुखातिब किया है, उस बेटी का नाम क्या है? अपने बेटी को ख़त लिखे हैं, उस बेटी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में अकबरी, बी में फहमीदा, सी में संजीदा और डी में सुगरा। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। हाँ सही आंसर हो जाएगा क्या, एकदम हलवा क्वेश्चन है। एक सौ सत्तर नंबर सवाल का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ उसका नाम रहता है सुगरा। अब्दुल गफूर शहबाज की बेटी का नाम सुगरा और चैप्टर का नाम ही है अपनी बेटी सुगरा के नाम, यानी कि अपनी बेटी सुगरा के लिए ख़त लिखे रहते हैं, तो बेटी का नाम सुगरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है एक सौ इकहत्तर नंबर सवाल की मेहदी अफादी यूपी के किस शहर में पैदा हुए? ऑप्शन ए में है लखनऊ, बी में है गोरखपुर, सी में अलीगढ़ और डी में इलाहाबाद। तो सही जवाब हो जाएगा option number B Gorakhpur. UP के शहर गोरखपुर में पैदा हुए थे मेहदी अफादी। आगे बढ़ते हैं। मेहदी अफादी का असल नाम बताना है, रियल नेम।
ऑप्शन ए में है मेहदी हसन, बी में है अनवर मेहदी, सी में है मेहदी सैयद मेहदी और डी में है मेहदी आबादी। तो इसका सही answer option number A Mehdi Hasan. Mehdi Afadi का फुल आप बोल सकते हैं real name Mehdi Hasan. Option number A हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेहदी अफादी ने कितनी शादियाँ की? ऑप्शन ए में है एक, बी में है दो, सी में है तीन और डी में है चार। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है, सही जवाब हो जाएगा। एक मिनट रुक जाए रुक जाए, ये क्या हो गया? हाँ अब ठीक है, बताएं सही जवाब क्या होगा। तो option number C is the right answer, तीन शादियाँ किए थे मेहदी अफादी। आगे बढ़ते हैं। मेहदी अफादी में मेहदी अफादी में ज़ेर निसाब ख़त में किसको मुखातिब किया है? मेहदी अफादी जो है ना, आप लोग के बुक में जो मेहदी अफादी का ख़त पढ़ना है तो उस ख़त को मेहदी अफादी ने किसको लिखा है, किसके लिए लिखा है? ऑप्शन ए में शिबली नमानी, बी में मकबूल अहमद समदानी, सी में मंजूर अहमद नुमानी और डी में अब्दुल गफूर हमदानी। आंसर पता होगा ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, मकबूल अहमद समदानी के नाम लिखे रहते हैं ख़त मेहदी अफादी। आगे बढ़ते हैं। मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा और किस ज़ुबान में महारत हासिल थी? ऑप्शन ए में अंग्रेज़ी, बी में हिंदी, सी में अरबी और डी में बंगला। पता है आप लोगों को, इसका भी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अंग्रेज़ी। इंग्लिश में मेहदी अफादी को महारत हासिल थी, उर्दू के अलावा वो इंग्लिश भी जानते थे, अंग्रेज़ी। तो option number A is the right answer. बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। बेदी से इंटरव्यू किसने लिया बताएं। ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर है। ऑप्शन ए में है इस्मत चुगताई, बी में अहमद फिराज, सी में है रशीदा बेगम और डी में है मोहसिन लाहौरी। तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा option number A Ismat Chughtai. दो लोग लिए रहते हैं बेदी से इंटरव्यू, एक तो इस्मत चुगताई और एक फैयाज़ रिफ़त। तो अगर ऑप्शन में इस्मत चुगताई दिखाई दे तो इस्मत चुगताई को टिक कर देना है, अगर आप लोग को ऑप्शन में फैयाज़ रिफ़त दिखाई दे तो फैयाज़ रिफ़त टिक कर देना है, अगर इस्मत चुगताई ना रहे तो। आगे बढ़ते हैं। बेदी के पहले अफसाने का नाम क्या है? पहला कहानी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है कफन, बी में है महारानी का तोहफ़ा, सी में है जामुन का पेड़ और डी में है बेगम का तोहफ़ा। सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, महारानी का तोहफ़ा। ये जो है कहानी बेदी का पहला अफसाना, इनकी पहला कहानी है। बेदी के बेदी की पैदाइश किस शहर में हुई? ऑप्शन ए में है लाहौर, बी में है कराची, सी में है चंडीगढ़ और डी में अमृतसर। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाहौर में राजेंद्र सिंह बेदी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 179 कि शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया है? आप लोग के बुक में जो इंटरव्यू लिया गया है किसका इंटरव्यू लिया गया है? ऑप्शन ए में प्रेमचंद, बी में कृष्णचंद्र, सी में राजेंद्र सिंह बेदी और डी में सादत हसन मंटू। एकदम हलवा क्वेश्चन, आंख बंद करके आप लोग यूँ चुटकियों में बता सकते हैं इसका सही आंसर। जी हाँ, option number C Rajendra Singh Bedi का इंटरव्यू लिया गया है। आगे बढ़ते हैं। बेदी का इंतकाल कब हुआ? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ इक्यासी, बी में उन्नीस सौ बयासी, सी में उन्नीस सौ तिरासी और डी में उन्नीस सौ चौरासी। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ चौरासी में बेदी का इंतकाल हुआ था। आगे बढ़ते हैं, चकबस्त की पैदाइश कब हुई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अट्ठारह सौ बयासी। फटाफट आंसर मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। आगे बढ़ते हैं, एक सौ बिरासी नंबर सवाल है कि निसाब में शामिल नज़्म मुनाजिर कुदरत के शायर कौन है? ऑप्शन ए में चकबस्त, बी में अहमद फराज, सी में आज़ाद और डी में महरूम। ये तो आप लोग बता ही सकते हैं। देखिए उर्दू में टेंथ क्लास की उर्दू में चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का भी ट्रिक मैं आप लोग को बता चुकी हूँ, कैसे चैप्टर और राइटर का नाम याद रखें, ये हर एक चीज़ देखिए इस चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, आप लोग को मिल जाएगा। चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का मैं ऑलरेडी एकदम धांसू, एकदम ज़बरदस्त आउटस्टैंडिंग ट्रिक बताई हूँ, तो आप लोग याद कर सकते हैं। अगर नहीं देखे हैं वीडियो तो ज़रूर देखिएगा। यूँ अगर देखे हैं ना ट्रिक आप लोग को पता है तो आसानी से बता सकते हैं। नज़्म मुनाजिर कुदरत के शायर कौन है, राइटर कौन है बताए तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हाँ ऑप्शन नंबर बताएं फटाफट, मैं देख ही ले रही हूँ। एक सौ बयासी नंबर का सवाल, हाँ ऑप्शन नंबर ए चकबस्त। मनाजिर कुदरत नाम के चैप्टर के नज़्म के शायर कौन है? तो वो है चकबस्त। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चकबस्त का पूरा नाम क्या था? अच्छा आप लोग फटाफट कमेंट में लिखकर बताइए कि क्या आप लोग उर्दू में टेंथ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक बताई हूँ वो आप लोग देखे हैं कि नहीं, आप लोग को ट्रिक पता है कि नहीं? ठीक है, फटाफट कमेंट में लिखकर बता दीजिएगा। ठीक है, अगला सवाल है कि एक सौ तिरासी नंबर कि चकबस्त का पूरा नाम क्या है, फुल नेम बताना है। ऑप्शन ए में पंडित जगन्नाथ, बी में पंडित ब्रजनारायण, सी में है पंडित रतननाथ और डी में पंडित चलू तुलूक चंद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक सौ तिरासी नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर बी पंडित ब्रजनारायण चकबस्त का पूरा नाम रहता है। Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, चकबस्त की वफ़ात कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ चौबीस, बी में उन्नीस सौ पच्चीस, सी में उन्नीस सौ छब्बीस और डी में उन्नीस सौ सत्ताईस। तो option number C is the right answer, उन्नीस सौ छब्बीस में चकबस्त की वफ़ात हो गई थी, उनकी मौत हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चकबस्त का इंतकाल कहाँ हुआ? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रायबरेली में। आगे बढ़ते हैं फटाफट, जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अट्ठारह में, यानी कि option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल एक सौ सतासी नंबर कि जगन्नाथ आज़ाद की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? जगन्नाथ आज़ाद की कौन सी कविता आप लोग के बुक में है बताएं। ऑप्शन ए में मुनाजिर कुदरत, बी में इंडिया गेट, सी में बिजली का खंभा और डी में खड़ा डिनर। अगर चैप्टर और राइटर का नाम याद रखने का ट्रिक देखे हैं, जानते हैं, तो आप यूँ चुटकियों में बता सकते हैं, तो आप लोग को पता होगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, हाँ इंडिया गेट। जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश, सॉरी जगन्नाथ आज़ाद की जो नज़्म है इंडिया गेट वो हम लोग के बुक में शामिल है, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, जगन्नाथ आज़ाद के वालिद यानी कि पिताजी का नाम बताना है। ऑप्शन ए में है पंडित ब्रज नारायण चकबस्त, बी में है रतननाथ सरसार, सी में है तलूक चंद महरूम और डी में है गोपीनाथ गोपी चंद नारंग। तो option number C is the right answer, Tilok Chand Mahroom आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इंडिया गेट कहाँ वाक़ है, कहाँ स्थापित है भाई इंडिया गेट? ये तो हर इंसान जानता है, बच्चा बच्चा जानता है कि इंडिया कहाँ है, बताए तो ज़रा। हाँ, दिल्ली में। Option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की? इंडिया गेट को किसने बनवाया? ऑप्शन ए में है शेर शाह सूरी, बी में है अंग्रेज़ों ने, सी में है मुग़ल हुक्मरानों ने, डी में है खिलजियों ने। तो सही जवाब इस ऑप्शन नंबर बी, हाँ, अंग्रेज़ों ने बनवाया था इंडिया गेट को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर इक्यानवे कि नज़्म इंडिया गेट के शायर कौन है? ऑप्शन ए में है चकबस्त, बी में है निदा फाजली, सी में है जगन्नाथ आज़ाद और डी में है परवेज़ शाहदी। सही आंसर हो जाएगा इक्यानवे का, एक सौ इक्यानवे का option number C Jagannath Azad. Next question है कि जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था 2004 में, यानी कि option number D is the right answer. अगला सवाल है कि निसाब में शामिल नज़्म हम नौजवां हैं के शायर कौन है? हम नौजवां हैं नाम के चैप्टर के कविता के राइटर कौन है बताना है। ट्रिक पता है आप लोग बता सकते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? एक सौ तिरानवे का ऑप्शन नंबर, हाँ, option number A is the right answer, Parvez Shahidi. देखिए ट्रिक वाला वीडियो नहीं देखें तो ज़रूर देखें, एकदम ज़बरदस्त ट्रिक मैं आप लोगों को बताई हूँ चैप्टर राइटर का नाम याद रखने का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि परवेज़ शाहदी की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ नौ, बी में उन्नीस सौ पंद्रह, सी में उन्नीस सौ इक्कीस और डी में उन्नीस सौ दस। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ दस में जो है ना परवेज़ शाहदी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। परवेज़ शाहदी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम बताना है, आप लोगों को पता होगा, वो है सैयद अहमद हुसैन, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। परवेज़ शाहदी का असल नाम, रियल नेम बताना है। ऑप्शन ए में है सैयद अबरार सैयद अबरार हुसैन, बी में है सैयद इकराम हुसैन, सी में है सैयद परवेज़ हुसैन और डी में है सैयद जाव जावाद हुसैन, जावेद हुसैन होना चाहिए। तो बता दें इसका सही आंसर, हाँ, option number B is the right answer, Syed Ikram Hussain. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परवेज़ शाहदी का इंतकाल कब हुआ? तो उनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अड़सठ, यानी कि option number B is the right answer. Parvez Shahidi की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए में है इंडिया गेट, ठीक है, बी में है बिजली का खंबा, सी में है हम नौजवान हैं और डी में मनाजिर कुदरत। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हम नौजवान हैं नाम का जो नज़्म है ये परवेज़ शाहदी की लिखी हुई नज़्म है। तो चलिए इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं। परवेज़ शाहदी की अहलिया का नाम क्या था? उनकी वाइफ का नाम बताना है। तो option number B is the right answer, Fazilatunnisa Begum नाम था परवेज़ शाहदी की वाइफ का। और एक सौ एक सौ निन्यानवे था ना ये, दो सौ नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सवाल नंबर दो सौ है कि तसलीस हयात की इशाअत कब हुई? ऑप्शन ए में है आज़ादी से पहले, बी में है आज़ादी के बाद, सी में है आज़ादी के वक्त और डी में है कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आज़ादी के बाद।
तो यहाँ तक हम लोग 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो यहाँ तक कंप्लीट हो गया ना, और 100 बचा हुआ है, 300 तो करना है, 100 ठो और बचा हुआ है तो उसको हम लोग फटाफट करेंगे एकदम आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं, एकदम समझ समझ कर आप लोग को आंसर देना है और सही सही आंसर देना है। भले ही आप लोग 2-3 मिनट ले लीजिए सही आंसर देने के लिए, लेकिन सही आंसर देना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। और 100 बचा हुआ है, 201 नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है। और एक बार फिर से मैं आप लोग को याद दिला दूँ कि अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, लाइक नहीं किया है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। शेयर वगैरह नहीं किए हैं तो फटाफट कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ठीक है। ये आप एक छोटा सा काम ज़रूर करें, शेयर लाइक वगैरह, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए 201 नंबर सवाल कि निदा फाजली की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ पैंसठ, बी में उन्नीस सौ छियासठ, सी में उन्नीस सौ सड़सठ और डी में उन्नीस सौ अड़सठ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ पैंसठ में निदा फाजली की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं, 202 नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा कि निदा फाजली ने अपनी नज़मों में समाज के किस तबके को मसाइल को उभारा है? ऑप्शन ए में है ताजर तबका, बी में है आला तबका, सी में है कमज़ोर तबका तबका और डी में है खुशहाल तबका। आप लोगों को पता होगा निदा फाजली जो है ना अपनी नज़मों में, अपनी कविता में समाज के कमज़ोर तबके को उभारा है, कमज़ोर तबके के मसाइल को उभारा है, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, शामिल निसाब नज़्म बिजली के खम्बा का शायर कौन है? शामिल निसाब नज़्म यानी कि हम लोग के सिलेबस में, हम लोग के बुक में जो नज़्म दिया गया है बिजली का खम्बा, उसके शायर कौन है, लिखने वाले कौन है, पता है आप लोगों को। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Nida Fazli. Option number A is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली का खम्बा के अलावा निदा फाजली की कौन सी नज़्म हमारे निसाब में शामिल है? ऑप्शन ए में है खड़ा डिनर, बी में है नज़्म बहुत आसान थी पहले, सी में मनाजिर कुदरत और डी में है इंडिया गेट। तो बिजली का खम्बा के अलावा निदा फाजली की जो नज़्म है, नज़्म बहुत आसान थी पहले, वो हम लोग के सिलेबस में है, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, निदा फाजली को कौन सा अवार्ड मिला? ऑप्शन ए में है खुसरो अवार्ड, बी में है गालिब अवार्ड, सी में है साहित्य सम्मेलन अवार्ड और डी में है सभी। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये सभी अवार्ड मिले थे निदा फाजली को। चलिए आगे बढ़ते हैं, सैयद मोहम्मद जाफरी की सन पैदाइश क्या है? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ दो, बी में उन्नीस सौ तीन, सी में उन्नीस सौ चार और डी में उन्नीस सौ पाँच। सन पैदाइश बताना है किस साल वो पैदा हुए। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, सैयद मोहम्मद जाफरी के वालिद का नाम बताना है, पिताजी का नाम। तो उनके पिताजी का नाम था Syed Mohammad Ali Jafri. Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट, सैयद मोहम्मद जाफरी कहाँ पैदा हुए? सैयद मोहम्मद जाफरी की पैदाइश हुई थी लाहौर में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। इसका भी सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं, सैयद मोहम्मद जाफरी का मजमुआ का नाम बताना है, किताब का नाम बताना है, बताइए। ऑप्शन ए में है शौक तहरीर, बी में है फ़ाक़ा तहरीर, सी में है शोखी तहरीर और डी में है पयाम तहरीर। आंसर आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी। अगर आप लोग सी लगाए हैं तो बिल्कुल सही जवाब है शोख़ तहरीर।
नेक्स्ट क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में शुअरा में, दर्ज ज़ैल शुअरा में मज़ाह के शायर कौन है? हंसी मजाक वाले शायर कौन है बताएं। सही आंसर दिख रहा होगा आप लोग को option number B Dilawar Figar. Option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। गालिब का पूरा नाम बताना है। पता है आप लोगों को गालिब का पूरा नाम Asadullah Khan Ghalib. Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। गालिब शायरी में पहले पहल क्या तखल्लुस रखते थे? स्टार्टिंग में मिर्ज़ा गालिब शायरी में कौन सा तखल्लुस यूज़ करते थे बताना है, तो आप लोगों को पता है इसका सही आंसर, हाँ option number A Asad. Option number A is the right answer. शुरुआत में असद तखल्लुस रखते थे, फिर बाद में चेंज कर दिए और गालिब लगाना स्टार्ट कर दीजिए और कर दिए और परमानेंटली गालिब ही लगाते रहे। ठीक है, दो सौ तेरह नंबर सवाल कि गालिब किस सन में पैदा हुए? ऑप्शन ए में है सत्रह सौ अंठानवे, बी में सत्रह सौ निन्यानवे, सी में सत्रह सौ संतानवे और डी में सत्रह सौ पंचानवे। Right answer is option number C, सत्रह सौ संतानवे में मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? ए में है तेहरान, बी में है इराक, सी में है ईरान और डी में है बगदाद। बताएं। अक्सर स्टूडेंट इन दोनों ऑप्शन में थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि इराक होगा कि ईरान, तो बताएं सही जवाब क्या होगा। गालिब के आबा अजदाद जो हैं वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो ध्यान रहे ईरान से आए थे, इराक नहीं होगा ईरान होगा। ठीक है, option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ? तो गालिब का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ उनहत्तर, यानी कि option number D is the right answer. दो सौ सोलह नंबर सवाल कि गालिब के वालिद यानी कि पिताजी का नाम बताना है। पता है आप लोगों को अब्दुल्ला बेग, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा शौक का असल नाम, रियल नेम बताना है, अब बताएं सही जवाब क्या होगा। ए में है मोहम्मद हामिद खान, बी में है तसद्दुक हुसैन खान, सी में है आगा अली खान और डी में है शाहिद अली खान। सही आंसर हो जाएगा option number B Tasadduq Hussain Khan. Option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा शौक की सन पैदाइश क्या है, किस साल पैदा हुए? ऑप्शन नंबर डी सत्रह सौ तिरासी is the right answer. Mirza Shauq का ख़ानदानी पेशा क्या था? आप लोगों को पता है मिर्ज़ा शौक का ख़ानदानी पेशा था तबाबत का, यानी कि option number B is the right answer, तबाबत का। आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा शौक का मसनवी का नाम बताइए। मिर्ज़ा शौक की लिखी हुई मसनवी का नाम बताना है। ए में है कुतुब मिस्त्री, बी में है फूलबन, सी में फ़रेब इश्क और डी में है शहरुल बयान। Right answer is option number C Fareb Ishq Mirza Shauq की मसनवी है। दो सौ इक्कीस नंबर सवाल की नसीम का पूरा नाम बताएं। ऑप्शन ए में है विद्या शंकर नसीम, बी में है रवि शंकर नसीम, सी में है दया शंकर नसीम और डी में है कृष्ण शंकर नसीम। तो बता दे सही आंसर क्या होगा। दो सौ इक्कीस नंबर सवाल है। नसीम का फुल नेम है दया शंकर नसीम, यानी कि option number C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। 222 नंबर सवाल कि नसीम कहाँ पैदा हुए? ए में है दिल्ली, बी में है दक्कन, सी में है लखनऊ और डी में है डी में है पटना। तो नसीम पैदा हुए थे लखनऊ में, यानी कि option number C is the right answer. C हो गया बिल्कुल सही जवाब। 223 नंबर सवाल है कि नसीम की मसनवी का नाम क्या है? दयाशंकर नसीम की मसनवी का नाम बताना है। ए में है सहरुल बयां, बी में है गुलजार नसीम, सी में बुस्तान ख्याल और डी में है ज़हर इश्क। Right answer is option number B. जी हाँ, option number B is the right answer, Gulzar Naseem. I hope आप लोग बी लगाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। 224 नंबर सवाल कि नसीम का इंतकाल कब हुआ? नसीम का इंतकाल हो गया था 1845, यानी कि option number B is the right answer. Next question है कि शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे? शेर व शायरी में नसीम किसके स्टूडेंट थे? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आतिश। याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा गया है, नसीम किसके शागिर्द थे या शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे, तो ऑप्शन में दिया रहेगा आतिश, उसको आप लोग को टिक कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नसीम के वालिद का नाम क्या था? ए में है गंगा प्रसाद कोल, बी में है विद्याशंकर प्रसाद कोल, सी में है रविशंकर प्रसाद कोल और डी में इनमें से कोई नहीं। पिताजी का नाम है गंगा प्रसाद कोल, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 227 की परी का नाम क्या रहता है? ऑप्शन ए में है बकावली, बी में है जैनुल मुलूक, सी में है ताजुल मुलूक और डी में है कोई नहीं। ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। परी का नाम रहता है हाँ Bakawali. A is the right answer. Next question, Naseem की पैदाइश कब हुई? नसीम की पैदाइश हुई थी अठारह सौ ग्यारह, यानी अठारह सौ ग्यारह, यानी कि option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं फटाफट। मसफ़ी का पूरा नाम क्या है था? ए में है गुलाम हमदानी, बी में है करामत हुसैन हमदानी, सी में अहमद हुसैन हमदानी और डी में तसद्दुक हुसैन हमदानी। तो मसफ़ी का पूरा नाम था गुलाम गुलाम हमदानी मसफ़ी, यानी कि option number A is the right answer. Next question है 230 नंबर सवाल कि मसफ़ी की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी 1748, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। सवाल नंबर 231 कि मसफ़ी की ज़ेर निसाब मसनवी का उन्वान क्या है? हम लोग के बुक में जो मसनवी दिया गया है मसफ़ी का, उस मसनवी का उन्वान यानी कि टाइटल क्या है? ऑप्शन ए में है गुल बकावली, बी में है ज़ैनुल मुलूक, सी में आगाज़ दास्तान और डी में है Gulzar Naseem. Right answer is option number C Aghaz Dastan इसका टाइटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उर्दू की पहली मसनवी कौन है? ए में है सहरुल बयान, बी में है कदम राव पदम राव, सी में है ज़हर इश्क, डी में है फरेब इश्क। ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ और आप लोग को पता होगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी कदम राव पदम राव। I hope आप लोग बी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। मसफ़ी की वफ़ात कब हुई? वो हुई थी 1824, यानी कि option number C is the right answer. Next question, Musaffi की पैदाइश कहाँ हुई? ए में है दिल्ली, बी में है पंजाब, सी में अमरोहिया और डी में है बम्बई। पता होगा आप लोगों को, पैदाइश हुई थी हाँ, अमरोहिया में। Option number C is the right answer. Next question 235 की मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश कब हुई? मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ उनहत्तर, यानी कि option number A is the right answer. Next question है कि मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश कहाँ हुई? ए में है बख्तियारपुर, बी में है ताजपुर, सी में है पटना सिटी और डी में है Barh. Right answer is option number B, Tajpur में हुई थी मुबारक अज़ीमाबादी की पैदाइश। I hope B लगाए होंगे आप सभी लोग, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। मुबारक अज़ीमाबादी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम बताना है। ए में है फ़िदा हुसैन, बी में है मोहम्मद हुसैन वामक, सी में है फ़िदा हुसैन वामक और डी में है मजहर हुसैन। स्टार्टिंग में फ़िदा हुसैन देखकर इसी को टिक नहीं कर देना है आप लोगों को, टोटल नाम देखना है, फुल नेम यहाँ पर दिया हुआ है फ़िदा हुसैन वामक, वामक लास्ट में देख लीजिएगा वामक लगा हुआ है कि नहीं, टोटल फुल नेम लिखा हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर फ़िदा हुसैन भी लिखा है और फ़िदा हुसैन वामक भी लिखा है, तो कौन सा टिक करना है आप लोगों को? ऑप्शन नंबर सी टिक कर देना है, फ़िदा हुसैन वामक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीमाबादी के उस्ताद कौन थे? फ़ारसी शेर व शायरी में मुबारक अज़ीमाबादी के टीचर का नाम बताना है, जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी कितना बार बता चुकी हूँ कि वो है अब्दुल हमीद परेशान, यानी कि option number B is the right answer. I hope आप लोग बी लगाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। उर्दू शायरी में अब बताना है कि मुबारक अज़ीमाबादी के उस्ताद यानी कि टीचर कौन थे, बताएं उर्दू शायरी में। हाँ, दाग दहलवी, यानी कि option number A is the right answer. चलिए 240 नंबर सवाल कि मुबारक अज़ीमाबादी का इंतकाल कब हुआ? तो मुबारक अज़ीमाबादी का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ अंठावन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन 241 कि मुबारक के शेरी मजमुआ का नाम क्या है? शेर व शायरी की किताब का नाम बताना है मुबारक अज़ीमाबादी का। तो option number D is the right answer, जलवा दाग। उसका नाम क्या है? जलवा दाग। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे उसको टिक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हुकूमत हिंद मुबारक अज़ीमाबादी की अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए कितना वजीफ़ा मुकर्रर किया? हुकूमत हिंद यानी कि जो गवर्नमेंट भारत सरकार है, भारत सरकार ने मुबारक अज़ीमाबादी की टीचिंग सर्विस को एतराफ़ करते हुए आप बोल सकते हैं शाबाशी देते हुए कितना रुपए वजीफ़ा मुकर्रर किया था? तो right answer is option number A, सौ रुपया। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब हुई? अहमद फ़राज़ की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ तैंतीस, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। अहमद फ़राज़ की पैदाइश कहाँ हुई? ए में है लाहौर, बी में है पेशावर, सी में है कराची और डी में है इस्लामाबाद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Peshawar. Direct answer दिख जा रहा है, ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। 245 नंबर सवाल है कि अपनी मौत से चंद माह पहले अहमद फ़राज़ किस शहर में आए हुए थे? ए में है दरभंगा, बी में है पटना, सी में है भागलपुर और डी में है मुजफ्फरपुर। राइट आंसर बताएं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर Option number A Darbhanga. Option number A is the right answer. Darbhanga आए थे अपनी मौत से चंद माह पहले अहमद फ़िराज़। ठीक है, जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? मैं भी, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, उस गज़ल को कहते हैं हम लोग गैर मुरदफ, यानी कि option number B is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ल शुमाल तक पहुँची? ए में है कुली कुतुब शाह, बी में है वली दकनी, सी में है मुल्ला वजही, मुल्ला वजही और डी में है कोई नहीं। तो दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ल शुमाल तक पहुँची? हाँ, B is the right answer, Wali Dakni. Wali Dakni is the right answer. आगे बढ़ते हैं। अहमद फ़िराज़ किस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए? ए में है पेशावर यूनिवर्सिटी, बी में है दिल्ली यूनिवर्सिटी, सी में पंजाब यूनिवर्सिटी और डी में है कराची यूनिवर्सिटी। तो अहमद फ़िराज़ जो है ना वो पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर हुए, उनको लेक्चरर की जॉब मिल गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अहमद फ़िराज़ का इंतकाल कब हुआ? उनका इंतकाल हो गया था 2009 में, यानी कि option number B is the right answer. 250 number सवाल कि अहमद फ़िराज़ किस अदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर रहे? ए में है पेशावर यूनिवर्सिटी, बी में है दिल्ली यूनिवर्सिटी, सी में है पंजाब यूनिवर्सिटी और डी में है National Book Foundation Pakistan. Right answer is option number D, National Book Foundation Pakistan के मैनेजिंग डायरेक्टर थे Ahmad Firaz. Option number D हो गया बिल्कुल सही जवाब। 250 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो गया और 50 बचा हुआ है, तो एकदम ज़्यादा आप लोगों को आप बोल सकते हैं ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है और 50 बचा हुआ है, एकदम आराम से कीजिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम आराम से सोच समझ कर आंसर देना है, लेकिन बिल्कुल सही आंसर देना है। देखिए 251 नंबर सवाल है कि गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? ए में है मतला, बी में है मक्ता, सी में है मरसी और डी में है मसनवी। बताएं। और 50 सवाल बचा हुआ है, उसके बाद से कंप्लीट हो जाने वाला है 300, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, हाँ मतला हो जाएगा। गज़ल के पहले शेर को कहते हैं हम लोग मतला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? गज़ल के आखिरी शेर को हम लोग कहते हैं, हम्म, बताएं फटाफट 252 का गज़ल के आखिरी शेर को, हाँ option number B is the right answer, मक्ता कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। हसन नईम की पैदाइश कब हुई? हसन नईम की पैदाइश हुई थी 253 नंबर सवाल का option number C is the right answer, 1924। आगे बढ़ते हैं। हसन नईम की पैदाइश कहाँ हुई? ए में है पटना, बी में है मुंबई, सी में है दिल्ली और डी में है लखनऊ। तो हसन नईम की पैदाइश हुई थी पटना में, यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। हसन नईम किस अदारे में डायरेक्टर के ओहदे पर मामूर थे? ए में है नेशनल बुक नेशनल लाइब्रेरी, बी में है गालिब इंस्टीट्यूट, सी में है उर्दू एकेडमी और डी में है रज़ा लाइब्रेरी रामपुर। तो हसन नईम जो है ना वो गालिब इंस्टीट्यूट, गालिब इंस्टीट्यूट में डायरेक्टर के ओहदे पर मामूर थे, डायरेक्टर के ओहदे पर थे, इनको पोस्ट मिल गया था। ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। दो सौ छप्पन नंबर सवाल कि हसन नईम किस सूबे में मुलाजमत करते थे? ए में है वज़ारत दफ़ा, बी में है वज़ारत दाखिला, सी में है वज़ारत ख़ारजा और डी में है वज़ारत रेल। तो आप लोगों को पता होगा option number C is the right answer, वज़ारत ख़ारजा में हसन नईम जो है ना मुलाजमत करते थे। Option number C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दो सौ सत्तावन नंबर सवाल कि हसन नईम का इंतकाल कब हुआ? हसन नईम का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। दो सौ अंठावन नंबर सवाल है कि परवीन शाकिर की पैदाइश कहाँ हुई? ए में है कराची, बी में है लाहौर, सी में है हैदराबाद और डी में है इस्लामाबाद। परवीन शाकिर की पैदाइश हुई थी कराची में, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। परवीन शाकिर की पैदाइश कब हुई? अब बताना है कब हुई, तो हुई थी उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। परवीन शाकिर के वालिद यानी कि पिताजी का नाम बताना है। ए में है काशिफ हुसैन, बी में है तारिक हुसैन, सी में है साकिब हुसैन और डी में है खालिद हुसैन। पता होगा आप लोगों को, option number C is the right answer, Saqib Hussain. दो सौ साठ सवाल कर चुके हैं और चालीस बचा हुआ है। परवीन शाकिर के वालिद हिजरत करके कहाँ गए? दो सौ इकसठ नंबर सवाल है, बताएं। ए में है हिंदुस्तान, बी में है पाकिस्तान, सी में है अफ़गानिस्तान और डी में है ईरान। तो परवीन शाकिर के जो वालिद थे ना, पिताजी, वो हिजरत करके माइग्रेशन करके गए थे पाकिस्तान, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। परवीन शाकिर ने मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया? ए में है Razia girls high school, B में है सर सैयद गर्ल्स स्कूल, सी में है कराची गर्ल्स यूनिवर्सिटी और डी में है कोई नहीं। Right answer is option number A, Razia girls high school से परवीन शाकिर मैट्रिक के परवीन शाकिर मैट्रिक का इम्तहान पास की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। परवीन शाकिर की शादी किससे हुई थी? तो परवीन शाकिर की शादी हुई थी डॉक्टर नसीर अली से, यानी कि option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं। परवीन शाकिर का इंतकाल कब हुआ? परवीन शाकिर का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ चौरानवे, यानी कि option number D is the right answer. Next question है दो सौ पैंसठ नंबर कि इरफान सिद्दीकी कब और कहाँ पैदा हुए? ए में है उन्नीस सौ उनतालीस बदायूँ, बी में है उन्नीस सौ अड़तीस लखनऊ और सी में है उन्नीस सौ सैंतीस सहसाराम और डी में है उन्नीस सौ चालीस अलीगढ़। तो बताइए इरफान सिद्दीकी कब और कहाँ पैदा हुए? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी बदायूं में इरफान सिद्दीकी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। परवीन शाकिर परवीन शाकिर, गलती से प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी गलती हो जाती है, आप लोग जानते हैं ये ज़ुबानी है, फिसल जाता है। अगर शाकिर की जगह शाकिर बोल दे रही हूँ तो आप लोग समझ जाइए कि परवीन शाकिर ही है। ठीक है, तो परवीन शाकिर का पहला मजमुआ यानी कि पहला कहानी का पहला किताब का नाम बताना है आप लोगों को।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खुशबू। परवीन शाकिर का पहला किताब का नाम क्या है? खुशबू, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इरफान सिद्दीकी का ताल्लुक किस ख़ानदान से था? ए में है शेख सिद्दीकी, बी में है सैयद शेख, सी में है सिद्दीकी ख़ानदान और डी में है बदायूं ख़ानदान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शेख सिद्दीकी ख़ानदान से ताल्लुक था इरफान सिद्दीकी का। आगे बढ़ते हैं, इरफान सिद्दीकी ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? इरफान सिद्दीकी मैट्रिक का इम्तहान पास किए थे उन्नीस सौ तिरपन में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, मौलवी इकराम अहमद साद सिद्दीकी अपने अहद के सर सैयद समझे जाते थे या इरफान सिद्दीकी के कौन थे? ए में है दादा, बी में है चाचा, सी में है मामू और डी में है वालिद। ये भी आप लोगों को पता होगा, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। हाँ, दादा, ए वो थे दादा, इरफान सिद्दीकी के दादा थे। आगे बढ़ते हैं, इरफान सिद्दीकी मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा कहाँ से हासिल किया? ए में है दिल्ली, बी में है लखनऊ, सी में है बदायूं और डी में है कलकत्ता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली से इरफान सिद्दीकी मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा हासिल किए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, 271, 271 नंबर सवाल है कि मालविका अग्निमित्रम किसका संस्कृत ड्रामा है? ए में है इरफान सिद्दीकी, बी में है कालिदास, सी में है अल्लामा इकबाल और डी में है सर सैयद अहमद खां। इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Kalidas. Malavika Agnimitram ये जो है ना संस्कृत ड्रामा लिखा गया था कालिदास द्वारा, कालिदास का लिखा हुआ है मालविका अग्निमित्रम, लेकिन इसको उर्दू में ट्रांसलेट करने का काम किए थे, मतलब इसको उर्दू में ट्रांसलेट करने का काम भले ही दूसरा इंसान किया था, लेकिन लिखा हुआ किसका है सर? ये मालविका अग्निमित्रम ये ड्रामा लिखा हुआ है कालिदास का, भले ही इसको दूसरा इंसान आप बोल सकते हैं ट्रांसलेट किया उर्दू में, लेकिन लिखा किसका है, किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास के द्वारा, याद रखिएगा। तो मालविका अग्निमित्रम ये संस्कृत ड्रामा कालिदास का है, यानी कि option number B is the right answer, ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, इरफान सिद्दीकी की मौत किस वजह से हुई? ए में है फालिज, बी में है ब्रेन ट्यूमर, सी में है सड़क हादसा और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B, brain tumour की वजह से इरफान सिद्दीकी की मौत हो गई थी। तो option number B is the right answer. आगे बढ़ते हैं, ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब हुई? ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ पैंतीस, यानी कि option number C is the right answer. Zafar Gorakhpuri का एक मजमुआ बच्चों के लिए भी है, उसका नाम बताएं। ज़फ़र गोरखपुरी का एक मजमुआ जो बच्चों के लिए है उसका नाम है सच्चाइयाँ, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दोहे में कितने मिसरे होते हैं? एकदम आसान है, दो से दोहा और दो से दो, मतलब दो से दोहा और दो, यानी कि दोहे में कितने मिसरे होते हैं? दो मिसरे हैं, यानी कि option number A is the right answer. ये तो एकदम हलवा क्वेश्चन है। उर्दू दोहे में उर्दू उर्दू दोहे किस शायरी की तोस्त से उर्दू में आई? ए में है अंग्रेज़ी, बी में हिंदी, सी में है फ़ारसी और डी में है पंजाबी। ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हिंदी। हाँ, हिंदी दोहे से ही दोहा उर्दू में आया है, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दो सौ सतहत्तर नंबर सवाल की सवाल, सलाम मछली शहरी किस सिन्फ शायरी के शायर हैं? सलाम मछली शहरी बताएं किस सिन्फ शायरी के शायर हैं, तो इसका आंसर आप लोग बता दें। दो सौ सतहत्तर का यहाँ पर आ, ऑप्शन गलत दिया है, यहाँ पर सी में ना गीत होना चाहिए, क्योंकि सलाम मछली शहरी जो है ना वो गीत जो है ना गीत के शायर हैं, गीत लिखा करते हैं, तो यहाँ पर नज़्म लिखा हुआ है, यहाँ पर नज़्म ना रहकर गीत रहना चाहिए। ऑप्शन ही गलत डला गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग एग्जाम में जब क्वेश्चन पूछेगा ना तो ऑप्शन में गीत दिया रहेगा, तो आप लोग को गीत टिक कर देना है, क्योंकि सलाम मछली शायरी गीत के लिए मशहूर है, ये गीत लिखा करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जमुना नदी हमारे मुल्क के किस सूबे से गुजरती है बताइए। ए में है उत्तर प्रदेश, बी में हिमाचल प्रदेश, सी में है उत्तराखंड और डी में है बिहार। तो जमुना नदी जो है वो हमारे मुल्क के सूबा हाँ उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती है, यानी कि option number A is the right answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताजमहल किस मुग़ल बादशाह ने तामीर कराई? किसने बनवाया था ताजमहल? ये बच्चा बच्चा जानता है कि ताजमहल शाहजहाँ ने बनवाया, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, आकाश का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या होगा? आकाश का मुतरादिफ यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द बताना है, लफ्ज़ बताना है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए आसमान। आकाश बोलिए फिर आसमान बोलिए, बात एक ही है। आगे बढ़ते हैं, दो सौ अस्सी नंबर सवाल तक हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लिए दो सौ अस्सी तक और बीस बचा हुआ है, आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं है। दो सौ इक्यासी नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है और बीस बचा हुआ है, तो आप लोग बने रहें और पूरा अंत तक पूरा तीन सौ का तीन सौ आंसर करें, तीन सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर एकदम सही सही करें। तो देखिए दो सौ इक्यासी नंबर सवाल है कि आसारुल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? ए में है सर सैयद, बी में है शिबली, सी में है हाली और डी में है ज़काउल्लाह। तो आसारुल सनादीद जो है ना ये तसनीफ़ है सर सैयद की, यानी कि option number A is the right answer. I hope आप लोग ये लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। दो सौ बयासी नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, डॉक्टर अब्दुल मुगनी के मुताबिक अदब समझने वालों का हल्का रोज़ बरोज़ क्या हो रहा है? ए में बढ़ रहा है, बी में है घट रहा है, सी में है ना बढ़ रहा है ना घट रहा है और डी में है कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी घट रहा है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी के मुताबिक अदब समझने वालों का हल्का जो है ना लगातार घट रहा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कि लुत्फुर रहमान को उर्दू तदरीस के अलावा किस चीज़ में दिलचस्पी थी? ए में है सियासत, बी में है तजारत, सी में वकालत और डी में हुकूमत। तो, तो लुत्फुर रहमान जो है ना, लुत्फुर रहमान को उर्दू उर्दू तदरीस के अलावा उनको दिलचस्पी थी सियासत में, यानी कि option number A is the right answer, सियासत, पॉलिटिक्स में उनको दिलचस्पी रहती थी। आगे बढ़ते हैं, फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक़ किस शोबे से है बताएं। ऑप्शन ए में है तदरीस, बी में ऑल इंडिया रेडियो, सी में है तनकीद और डी में सियासत। तो फैयाज़ रिफ़त का ताल्लुक़ है ऑल इंडिया रेडियो से, यानी कि option number B is the right answer, B हो गया बिल्कुल सही जवाब। दो सौ पचासी नंबर सवाल कि मर्ज़ तनफ़ुस से किसकी मौत हुई? ए में है प्रेमचंद, बी में है बेदी, सी में परवेज़ शादी, डी में है निदा फाजली। तो मर्ज़ तनफ़ुस से मौत हुई थी परवेज़ शादी की, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, नज़म जो है, नज़म खड़ा डिनर के शायर कौन है, राइटर कौन है नज़म खड़ा डिनर के? ए में है सैयद मोहम्मद जाफरी, बी में निदा फाजली, सी में परवेज़ शादी और डी में चकबस्त। तो खड़ा डिनर नाम के नज़म के चैप्टर के राइटर हैं Syed Mohammad Jafri, option number A हो गया बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, रजज़ किस सिन्फ शायरी का हिस्सा है? ए में है मसनवी, सी बी में है कसीदा, डी में है मरसिया और डी में क़ता तारीख़। ये कितना बार क्वेश्चन पूछा गया है, बताइए इसका सही आंसर। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मरसिया। मरसिया जो है ना, मरसिया का ही हिस्सा है रजज़, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दो सौ अट्ठासी नंबर सवाल, जिस नज़्म में किसी के मरने पर गम का इजहार किया जाए उसे क्या कहते हैं? आप लोगों को पता होगा, जिस कविता में किसी के मरने पर गम का इजहार किया जाए उसे कहते हैं हम लोग मरसिया, यानी कि option number B is the right answer. Next question है कि मसनवी ज़हर इश्क में किस लड़की का तज़किरा हुआ है? ज़हर इश्क नाम का जो मसनवी है उसमें किस लड़की का की बात की गई है बताइए। ए में बादशाह की लड़की, बी में नवाब की लड़की, सी में सौदागर की लड़की और डी में वज़ीर की लड़की। पता है आप लोगों का आंसर? हाँ, सौदागर की लड़की, यानी कि option number C is the right answer, सौदागर की लड़की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ नब्बे नंबर सवाल, बकावली किस मसनवी का किरदार है? ए में है जज्बा मोहब्बत, बी में है सहरुल बयां, सी में गुलजार नसीम और डी में ज़हर इश्क। तो बकावली जो है ना वो गुलजार नसीम नाम के मसनवी का किरदार है, कैरेक्टर है। I hope आप लोग सी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। दो सौ नब्बे तक हम लोग क्वेश्चन कर लिए, अब बचा हुआ है और दस ठो क्वेश्चन। तो देखिए दो सौ इक्यानवे नंबर सवाल है कि शामिल निसाब दोहे के शायर कौन है? ए में है अख्तर गोरखपुरी, बी में है मुजफ्फर मुजफ्फर गोरखपुरी, सी में है ज़फ़र गोरखपुरी और डी में है कोई नहीं। तो दोहे के शायर जो आप लोग के बुक में दोहा दिया गया है उसके शायर हैं हाँ ज़फ़र गोरखपुरी, यानी कि option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, दो सौ बानवे नंबर सवाल कि दाना वदाम किसका अफसानवी मजमुआ है, किसका कहानी का किताब है? ए में है निदा फाजली, बी में है बेदी, सी में है चकबस्त और डी में है नसीम। तो दाना वदाम जो है ना ये अफसानवी मजमुआ है बेदी का, यानी कि option number B is the right answer. Next question कि बेदी के एक नावल का नाम बताएं। ए में है सात खेल, बी में है एक चादर मैली सी, सी में है गरम कोट और डी में है देवदास। तो बेदी के एक नावल का नाम है एक चादर मैली सी, यानी कि option number B is the right answer. I hope लो, आप लोग भी लगाए होंगे, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नज़्म मनाज़िर कुदरत में कहाँ का मंजर पेश किया गया है? ए में है देहरादून, बी में है लाहौर, सी में है लुधियाना और डी में है गोरखपुरी। ये भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। शायर जो है नज़्म मनाज़िर कुदरत के जो शायर वो गए रहते हैं देहरादून घूमने के लिए, इसीलिए देहरादून के मंजर को अपने कविता मनाज़िर कुदरत में बयान किए हैं, यानी कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए देहरादून। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। दो सौ पंचानवे नंबर सवाल कि चकबस्त का इंतकाल किस बीमारी में हुआ? ए में है फालिज, बी में है ब्रेन ट्यूमर, सी में सड़क हादसा और डी में है कोई नहीं। Right answer is option number A, फालिज से हुआ था चकबस्त का इंतकाल। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं और पांच क्वेश्चन बचा हुआ है। दो सौ छियानवे नंबर सवाल है कि परवेज़ शाहदी की जाय पैदाइश का क्या है, यानी कि किस जगह पर पैदा हुए परवेज़ शाहदी? ए में है राय बरेली, बी में है लखनऊ, सी में है अलीगढ़, डी में लोधी कटरा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लोधी कटरा में परवेज़ शाहदी की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं। लखनवी शौक लखनवी, शौक लखनवी की शायरी की इब्तदा किससे हुई? ए में है मरसिया, बी में है मसनवी, सी में है गज़ल और डी में है गीत। तो बताएं। दो सौ संतानवे का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गज़ल। गज़ल से जो है ना शौक लखनवी स्टार्ट किए थे शायरी की शुरुआत, मतलब शायरी की शुरुआत किए थे गज़ल से। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन मशहूर शायर मसहफ़ी के शागिर्द थे? कौन से वो मशहूर शायर थे जो मसहफ़ी के शागिर्द थे, यानी कि मसहफ़ी के स्टूडेंट थे? ए में है आतिश, बी में है गालिब, सी में है मोमिन और डी में है अनीस। ये भी क्वेश्चन कितना बार पूछा जा चुका है, सारा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये तो मोस्ट मतलब बहुत ज़्यादा ये कितना बार पूछा गया है, तो बताइए इसका सही आंसर। दो सौ अंठानवे का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आतिश जो कि एक मशहूर शायर थे, ये आतिश जो है ना ये मसहफ़ी के शागिर्द थे, यानी कि मसहफ़ी के स्टूडेंट थे, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। दो सौ निन्यानवे नंबर सवाल कि अहमद फ़राज़ का ताल्लुक किस मुल्क से है? ऑप्शन ए में है हिंदुस्तान, बी में अफ़गानिस्तान, सी में है पाकिस्तान और डी में है ईरान। तो अहमद फ़राज़ का ताल्लुक है पाकिस्तान से, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। Option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं, लास्ट सवाल, तीन सौ नंबर सवाल, फाइनली लास्ट सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है। तीन सौ नंबर कि परवीन शाकिर किस हैसियत से मशहूर हुई? ए में है गज़ल गो, बी में है मरसिया गो, सी में है दास्तान गो और डी में है नाविल निगार। तो सही जवाब हो जाएगा तीन सौ क्वेश्चन, तीन सौ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए गज़ल गो। Option number A is the right answer. ग़ज़ल गो से परवीन शाकिर जो है मशहूर हुई थी।
तो ये था टेंथ क्लास के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट वीडियो, जिसमें मैं आप लोगों को तीन सौ अति महत्वपूर्ण यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ। इन सभी क्वेश्चन में से आई होप लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन तो चैप्टर से ही उठाया गया है। चैप्टर में आप लोग को ऑलरेडी वन बाई वन करके पढ़ा चुकी हूँ। अगर नहीं पढ़े हैं तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, class tenth Urdu new session दो हज़ार बाईस तेईस के नाम से प्लेलिस्ट सेव मिलेगा, वहाँ से ऑल चैप्टर आप लोग वन बाई वन करके पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी कंफ्यूजन हो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से रिलेटेड जो आज के इस वीडियो में मैं कराई, कमेंट में पूछ सकते हैं। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप लोग दो तीन नंबर और पाँच नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो मैं कराई हूँ टेंथ क्लास के उर्दू का, अगर वो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाइए, आप लोग को मिल जाएगा। देखिए मैं आप लोग को स्क्रीन पर ही दिखा दे रही हूँ कि कैसे आप लोग को दो तीन और पाँच नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेगा। सबसे पहले तो आप लोग यूट्यूब पर सर्च करें Gyapan academy, लोगो आप लोग को दिखाई देगा, लोगों पर क्लिक करेंगे Gyapan academy के लोगों पर, तो Gyapan academy का इंटरफेस आप लोगों को खुला हुआ मिलेगा। अब क्या करेंगे, प्लेलिस्ट का ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, प्लेलिस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वहीं पर आप लोगों को मिलेगा दो तीन नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोगों को कराई हूँ, उसका एक वीडियो अलग मिलेगा, और एक पाँच नंबर वाला जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ उसका वीडियो आप लोग को अलग मिलेगा। तो ये दोनों वीडियो ज़रूर देख लीजिए, आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और भी वीडियो मिल सकते हैं, तो जितना भी देखिए, जितना भी मैं कराती हूँ आप लोग के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, तो सारे वीडियोज़ को देख लीजिए और सारे कॉन्टेंट को अपने माइंड में इकट्ठा कर लीजिए। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।